जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग अध्ययन करेंगे क्लास टेंथ में जो हम लोग साइंस में अनसॉल्व कर रहे हैं agrawal unsolved, जिसमें आज हम लोग 2023 का सेट टू ई के करेंगे। इसकी प्रीवियस वीडियो में हम लोग सेट वन ई जे जो है कंप्लीटली खत्म कर चुके हैं, क्योंकि वन सेट वीडियो चला रहे हैं तो कंप्लीटली खत्म कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों को कोई भी मान लो कि अनसॉल्व से तैयारी कर रहे हो, राजीव हो, एच एम हो, यक्स हो, अवतार हो, मान लो अरिहंत हो, कोई भी अवतार अरिहंत, और जैसे मान लो कि चित्रा हो मास्टरमाइंड में, कोई भी हम लोग अनसॉल्व की तैयारी कर रहे हो, आप लोग कोई प्रॉब्लम नहीं, आप लोग केवल ई के सेट देखोगे, बस दो हज़ार तेईस का ई के सेट जो है वही सेट देखोगे। तो आपको बता दें कि साइंस में हो चाहे कोई भी अनसॉल्व हो, मैथ में अनसॉल्व आप लोग खत्म कर चुके हो, कोई भी अनसॉल्व हो, अनसॉल्व को पढ़ना बहुत जरूरी होता है, जिससे कि हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का पता लगता है हम लोगों का। हम लोगों ने क्या किया है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो तैयारी किए थे हम लोगों ने, तो वो तो रिकॉर्डिंग वीडियोज है जिसमें आपको क्या है कि बीस एमसीक्यू नहीं है उसमें, उसमें कम एमसीक्यू है। तो जो भी एमसीक्यू में आपको डाउट हो तो क्लियर जरूर कर लेना, कमेंट सेक्शन में डाल देना, उसको हम प्रोवाइड कर देंगे। क्योंकि प्रीवियस ईयर के जो दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस के जो अनसॉल्व के सेट है ना, उसमें आपके बीस एमसीक्यू नहीं है, उसमें कम एमसीक्यू है, ठीक है। चलो शुरू करते हैं हम लोग दो हज़ार तेईस के अनसॉल्व का। पहला क्वेश्चन हम लोग उपखंड का करेंगे हम लोग, बहुविकल्प प्रश्न है आपका, बीस एमसीक्यू है। किसी वस्तु का वास्तविक एवं बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए उसे अवतल दर्पण की किस स्थिति में रखना होगा। देखो सबसे पहली बात तो बता दें कि अवतल दर्पण से वस्तु को बड़ा प्रतिबिंब और उल्टा प्रतिबिंब बनाते हैं, ठीक है, बड़ा और उल्टा, और वास्तविक बनाते हैं, और उत्तल में हम लोग आभासी बनाते हैं। तो ये तो बात सही है कि किसी वस्तु का वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए उसे अवतल दर्पण की किस स्थिति में रखना चाहिए। तो इसको प्रीवियस सेट में हम बता भी चुके थे, प्रीवियस सेट में पूछा भी गया था। तो हम लोग वक्रता केंद्र सी और एफ के बीच रखते हैं, सी और एफ और एफ और पी, दो कंडीशन होते हैं हमारे पास, ठीक है। तो दर्पण के ध्रुव एफ पी और एफ, देखो दोनों पर ही प्रतिबिंब बड़ा बनता है, पी और एफ के बीच में भी प्रतिबिंब बड़ा बनता है और सी और एफ के बीच में भी प्रतिबिंब बड़ा बनता है, लेकिन सी और एफ के बीच वस्तु ज्यादा बड़ा बनता है, ठीक। तो वक्रता केंद्र सी और फोकस एफ के बीच जब रखेंगे तो जो प्रतिबिंब है वो वास्तविक और बड़ा बनेगा। हाँ, लेकिन पी, पी में एक चीज ध्यान रखना, पी में आभासी बनता है। जैसे हम लोग दर्पण में, जैसे दर्पण है हमारे पास, ठीक, ये हमारे पास क्या है, दर्पण है, और ये हमारे पास, अगर ये हमारे पास वस्तु है, ठीक है, यहाँ पर एफ है और यहाँ पर पी है, अगर यहाँ पर हम लोग रखेंगे ना, तो एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ पर ये एफ और पी के बीच रखोगे तो ये आभासी बनेगा, आभासी, ऐसे आभासी। और अगर हम लोग इसी को, अगर हम लोग देखो डिटेल में हम अभी बता नहीं रहे क्योंकि जैसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो बताएंगे भी। जैसे मान लो कि यहाँ पर एफ है और यहाँ पर सी है, इसके बीच कहीं वस्तु है, तो वस्तु से जो किरणें निकलती है वो फिर सीधी निकल जाती है, ठीक है।
ऐसे, और जहां मिलेंगे वहां बनेगा प्रतिबिंब। लेकिन सी और एफ के बीच अगर वस्तु रखेंगे हम लोग तो वहां पर बड़ा बनेगा प्रतिबिंब जो है बड़ा बनेगा और आभासी सॉरी वास्तविक बनेगा। लेकिन पी और एफ के बीच रखेंगे तो वस्तु जो है वो आभासी बनेगा, सॉरी प्रतिबिंब जो है वो आभासी बनेगा। क्वेश्चन नंबर दूसरे में है किसी लेंस की क्षमता की इकाई है, तो लेंस की क्षमता की इकाई तो मीटर प्रति मीटर, मीटर प्रति सेकंड, इनमें से कोई नहीं। किसी लेंस की क्षमता, क्षमता की जो इकाई है उसे हम लोग कहते हैं डायोप्टर, उसे क्या कहते हैं हम लोग? डायोप्टर। तो लेंस की क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं, लेंस की क्षमता का फार्मूला क्या होता है देखो। दूसरा, पहले में आपका कौन सा सही है, बी पार्ट सही है, ठीक, बी सही है। दूसरे में है लेंस की क्षमता P बराबर एक बटे एफ जो कि होता है मीटर में, एक बटे एफ जो कि होता है मीटर में, ठीक। तो अब एक चीज ध्यान रखना, ये एफ जो है ये मीटर में है, तो इसका P जो है ये किस में होता है, डायोप्टर में। P का मात्रा क्या होता है, डायोप्टर, F का मात्रा क्या होता है, मीटर। तो हम लोग देख पा रहे हैं कि एक बटे मीटर मतलब प्रति मीटर, तो हम लोग कहेंगे कौन सा ऑप्शन हमारे पास सही है, ऑप्शन है क्या प्रति मीटर? हाँ, तो बी पार्ट सही है हमारे पास। कौन सा पार्ट सही है, बी पार्ट सही है, प्रति मीटर। हाँ, किस क्वेश्चन नंबर तीन, एक श्वेत प्रकाश किरण जब किसी कांच के त्रिकोणमितीय प्रिज्म से गुजरती है तब उसके रंगों में अलग अलग विक्षेपण होता है। सबसे अधिक विचलन किस रंग का होता है? देखो सबसे अधिक विचलन होता है लाल रंग का, सबसे कम विचलन सॉरी सबसे अधिक विचलन होता है बैंगनी रंग का और सबसे कम विचलन होता है लाल रंग का। सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होता है लाल रंग का और सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है बैंगनी और नीले रंग का। क्लियर? तो विचलन की बात कही गई है तो विचलन में बैंगनी रंग का सबसे अधिक है, तो बैंगनी और नीले रंग का विचलन सबसे अधिक होता है और लाल रंग का विचलन सबसे कम होता है। तो हमारे पास राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। सूर्य श्वेताभ प्रतीत होता है, श्वेताभ मतलब सफेद। दोपहर के समय सूर्य को हम लोग श्वेत श्वेत देखते हैं, जबकि सूर्य अस्त होते समय सूर्य मान लो कि सूर्यास्त और सूर्योदय दोनों समय सूर्य जो सूर्य का जो रंग होता है वो लाल होता है, जबकि सूर्य जब दोपहर के समय मतलब अपने शीत पे होता है ना, क्षितिज पे एकदम सीधे में, तो उस समय हम लोग श्वेत देखते हैं हम लोग सूर्य को। तो सूर्य श्वेताभ प्रतीत होता है सूर्योदय के काफी पूर्व नहीं, सूर्योदय के सूर्यास्त के समय नहीं, दोपहर के समय, हाँ दोपहर के समय, दोपहर के समय राइट आंसर सी पार्ट। पांचवा नंबर, किसी विद्युत चालक का प्रतिरोध निम्नलिखित किस बात पर निर्भर नहीं करता है? देखो किसी आ, चालक का प्रतिरोध जो है चालक की लंबाई पर, ताप पर और उसके क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। तो नंबर एक है चालक की लंबाई पर, चालक की लंबाई पर तो निर्भर करता ही है। चालक पदार्थ के घनत्व पर, घनत्व पर नहीं करता है। क्षेत्रफल पर, आकार पर ये करता है। मतलब अब लोग इसके लिए फार्मूला आपको बताया था हमने, क्वेश्चन नंबर कौन सा है आपके पास, पांच।
आ, ये होता है रो बराबर आर ए बटे एल, अर्थात देखो ये प्रतिरोध पर निर्भर करता है, क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, या यहां से आर का मान निकाल लो तो आर बराबर का हो गया रो एल बटे ए। तो क्षेत्रफल, प्रतिरोध, लंबाई यानी ताप, लंबाई, क्षेत्रफल, इस पर निर्भर करता है प्रतिरोध, लेकिन चालक पदार्थ के घनत्व पर निर्भर नहीं करता, अर्थात बी पार्ट सही है। कब चार विद्युत चालकों का संयोजन बनाने पर उनका परिणामी प्रतिरोध न्यूनतम होगा? एक चीज ध्यान रखना, अगर हम लोग चारों प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, श्रेणी क्रम का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कि आप लोग क्वेश्चन छह है ना, हाँ, अगर आर बर आर वन नहीं आर बराबर, ठीक, आर बराबर R one plus R two plus R three plus R four करोगे तो ऐसे जैसे जोड़ते जाओगे तो इसे हम लोग कहते हैं श्रेणी क्रम। इसमें हम लोग अधिकतम प्रतिरोध प्राप्त करते हैं, अधिकतम। और अगर हम लोग समांतर क्रम रखेंगे तो एक बटे आर वन प्लस एक बटे आर टू प्लस एक बटे आर थ्री प्लस एक बटे आर फोर, तो यहाँ पर हम लोग न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त करते हैं, ठीक। तो अधिकतम के लिए हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, न्यूनतम के लिए हम लोग पार्श्व क्रम यानी समांतर क्रम में जोड़ते हैं। तो इनका कहना है न्यूनतम, तो हम लोगों का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी को समांतर समानांतर क्रम यानी पार्श्व क्रम में जोड़ा जाए, पहला आंसर, ठीक है। समांतर क्रम में जोड़ोगे तो कम प्रतिरोध को प्राप्त करोगे और मतलब श्रेणी क्रम में जोड़ोगे तो अधिकतम। देखो जैसे आप लोग आर बराबर एक दो तीन चार मान लो, तो एक दो तीन चार, ठीक, तो एक और दो तीन तीन छः चार दस, तो ये जगह दस, और इसमें एक दो तीन चार, तो कम मान प्राप्त करोगे। आप लोग प्रैक्टिकली कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सात, एक विद्युत धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किस नियम की सहायता लेते हैं? तो देखो एक विद्युत धारावाही चालक, विद्युत धारावाही चालक की जो क्षेत्र की दिशा है इसको ज्ञात करने के लिए हम लोग दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम लेते हैं। दाहिने, देखो एक विद्युत धारावाही चालक, एक विद्युत धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम की सहायता लेते हैं? जैसे विद्युत धारावाही चालक, जैसे मान लो कि ये एक विद्युत धारावाही चालक है, ठीक है, एक विद्युत धारावाही चालक है और इस चालक को इस प्रकार से पकड़े, इस प्रकार से पकड़े कि अंगुलियां तार पर लिपटी हो, अंगुलियां जो है तार पर लिपटी हो और अंगूठा जो है धारा की दिशा की बहने की दिशा में हो, तो उंगलियों से हम लोग ज्ञात करते हैं कि ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है और अंगूठा से ज्ञात करते हैं धारा की दिशा है, ठीक है, धारा की दिशा है। तो दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम से हम लोग इसको ज्ञात करते हैं। उपखंड खा में आ जाओ। निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकालती है? देखो आपको बता दें कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकाल देती है? तो तांबा, सोना, पोटेशियम और एल्युमिनियम। जो पोटेशियम है ना, पोटेशियम को आप लोग जैसे ही ठंडे जल में डालोगे तो पोटेशियम जो है हाइड्रोजन गैस निकालने का काम करती है। देखो क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से एल्कीन है, एल्कीन किसे कहते हैं? देखो जिसमें ईन, जिसमें डबल बॉन्ड आ जाए वो ईन, सिंगल बॉन्ड आ जाए तो एन, और ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो आइन। देखो H two C double bond C H two, तो बी पार्ट आपका सही हो जाएगा। सिंगल बॉन्ड होने पर एन, डबल बॉन्ड होने पर इन और ट्रिपल बॉन्ड होने पर आइन। तो यहाँ पर देखो इन की एल्कीन मतलब आपके पास बी पार्ट सही हो जाएगा, H two C double bond H two C. Question number दस, एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच मान संभव है। तो पीएच मान क्या है, संभव है इसका। एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है। अगर विलयन देखो लाल लिटमस को नीला मतलब विलयन है क्षारी, विलयन है क्षारी, और क्षारी का पीएच मान सात से अधिक होना चाहिए, अम्ल का पीएच मान सात से कम होना चाहिए, ठीक है। तो एक जो है ये अम्ल है, ऑप्शन नंबर एक में है एक तीन छः आठ, तो एक तीन छः तीनों तो अम्ल है, लेकिन आठ जो है ये क्षार है, इसका मतलब आठ जो है ऑप्शन में हमारे पास सही है जाएगा। क्लोरीन के अणु में आबंध पाया जाता है, तो क्लोरीन के अणु में आबंध पाया जाता है आपके पास एक संयोजी आबंध। कितने संयोजी आबंध? एक संयोजी आबंध। कैसे? क्लोरीन के बारे में बताते हैं आपको। क्लोरीन का फार्मूला होता है Cl, जिसका परमाणु क्रमांक सत्रह, तो ये हो जाएगा आपके पास देखो आ, इसके परमाणु क्रमांक हो गया दो आठ सात। परमाणु क्रमांक मतलब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने का तरीका क्या है, दो आठ आठ अठारह बत्तीस बत्तीस, ठीक, यानी दो दो आठ अठारह बत्तीस। पहले में दो दे सकते हैं, दूसरे में आठ दे सकते हैं, तीसरे में आठ नहीं दे सकते हम लोग, तो क्योंकि हमारे पास सत्रह होना चाहिए, आठ दो दस और सात सत्रह। यहाँ पे आठ होने के लिए एक की कमी है, अर्थात ये एक संयोजी बंध बनाएगा ये, ठीक है। तो क्लोरीन जो है, क्लोरीन के अणु में आबंध कितना पाया जाता है, एक सही संयोजी आबंध पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह, जल को जीवाणु रहित बनाने में उपयोगी पदार्थ है। देखो जल को जीवाणु रहित, जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए हम लोग विरंजक चूर्ण का प्रयोग करते हैं, तो पता ही आपको, ठीक। तो दाबन सोडा नहीं, बेकिंग सोडा नहीं, फिटकरी नहीं, और विरंजक चूर्ण, हाँ विरंजक चूर्ण का प्रयोग करते हैं हम लोग जल को जीवाणु रहित, जल को जीवाणु से मुक्त करने के लिए विरंजक चूर्ण मिलाते हैं, ठीक। जिन अभिक्रियाओं में आयनों के विनिमय से नए यौगिक बनते हैं उन्हें कहा जाता है। आयनों के विनिमय, विनिमय से मतलब आयनों का आदान प्रदान है, दो आयनों का अगर देखो आयनों का आदान प्रदान, ठीक, तो यहाँ पर देखो वैसे तो प्रतिस्थापन अभिक्रिया, उभय अपघटन, योगात्मक वियोजन, तो वैसे यहाँ पर आयनों की बात कही गई है तो द्विविस्थापन अभिक्रिया होना चाहिए, लेकिन द्विविस्थापन अभिक्रिया नहीं है, इसलिए आप लोग प्रतिस्थापन अभिक्रिया को ही सही करोगे, क्योंकि जिन अभिक्रिया में आयनों का, आयन का नहीं, अगर कहा जाता आयन का आदान प्रदान, आयन का आदान हो, हो एक आयन का आदान प्रदान, तो उसे कहते हैं हम लोग प्रतिस्थापन। अगर दो आयनों का, तो इसका मतलब आयनों की बात कही गई है, मतलब इसका मतलब है दो आयनों की बात की गई है, तो द्विविस्थापन होना चाहिए, वैसे हम लोग इसको प्रतिस्थापन ही सही करेंगे, ठीक है। तो जिन अभिक्रियाओं में आयनों के विनिमय से नए यौगिक बनते हैं, नए यौगिक, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहेंगे, ठीक। हाँ, इसके बाद देखो तेरह नंबर पे ए पार्ट सही है। चौदह नंबर, पादप में जाइलम का कार्य होता है। तो पादप में जाइलम का कार्य क्या होता है? देखो जाइलम का कार्य होता है जल को लाना, चाहे जितनी भी दूरी पर जल हो उसको जल को जड़ों तक लाना, ठीक। और फिर यहां तक देखो, जैसे मान लो कि ये कोई आपके पास एक पौधा है, ठीक, एक पौधा है, ये कोई एक पौधा है, ठीक। अब ये ये मूल जड़ है, मान लो यहां पर जल है, यहां पर जल है, तो जल को लाने का काम है जाइलम, तो जाइलम का कार्य है जल को लाना, जल का संवहन करना, फिर जड़ों तक लाना, और जड़ों के विभिन्न भागों से जल को पौधों की विभिन्न शाखाओं तक पहुंचाने का काम होता है फ्लोएम, फ्लोएम का काम होता है। तो ये जाइलम और फ्लोएम, तो भोजन का सम भोजन को पहुंचाना होता है फ्लोएम, ठीक है, और जल का वहन, भोजन का वहन करना फ्लोएम और जल का वहन करना जाइलम। तो कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा? पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, पौधप में जाइलम का कार्य क्या होता है? जल का वहन करना। इसके बाद देखो पंद्रह नंबर क्वेश्चन, आनुवंशिकता के प्रयोग। आनुवंशिकता के जनक तो आपको पता ही है कौन है, ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। और ग्रेगर जॉन मेंडल जी ने किस पर प्रयोग किया था? मटर पर। कौन से मटर पर? उद्यान मटर पर, जो एक वर्षीय पौधा है ना। देखो आनुवंशिकता के प्रयोग के लिए मेंडल ने निम्नलिखित में से कौन से पौधे पर उपयोग किया था? तो, तो सिंपल सा है, मटर के पौधे पर प्रयोग किया था। टमाटर, बैगन, मटर, सरसों, चार ऑप्शन दिए गए, तो मटर के पौधे पर प्रयोग किया था। हाँ, निम्नलिखित में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? मादा दो दो जनन तंत्र होते हैं, एक नर जनन तंत्र और एक मादा जनन तंत्र। देखो नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र, तो मादा जनन तंत्र में भाग क्या क्या होते हैं? अंडाशय, गर्भाशय। और देखो निम्नलिखित में से कौन सा मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो अंडाशय, अंडाशय में स्त्रियों में ही पाई जाती है, और गर्भाशय, गर्भाशय में स्त्रियों में ही पाए जाते हैं। शुक्राशय, नहीं शुक्रवाहिका, शुक्रवाहिका और शुक्र शुक्राशय दोनों ही पुरुष में पाए जाते हैं, और डिम्ब वाहिनी भी स्त्री में पाए जाते हैं। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर सी है यही सही हो जाएगा, शुक्रवाहिका जो है ये मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो स्वपोषी पोषण के लिए जल भी आवश्यकता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक है, सूर्य का प्रकाश भी आवश्यक है, क्लोरोफिल भी आवश्यक है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड, जल, क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, इनमें से सभी, हाँ इनमें से सभी करोगे आप लोग। कौन सा करोगे? इनमें से सभी। समजात अंगों का उदाहरण है, तो समजात अंगों का उदाहरण क्या है? हमारा हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, हाँ बिल्कुल सही बात है। हमारा दांत हाथी के दांत, ये भी सही है। और आलू एवं घास की ऊपरी भूस्तरी, ये भी सही है। इनमें से सभी, हाँ इनमें से सभी करोगे आप लोग।
अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो अलैंगिक जनन किसमें होता है आपको पता है? हाइड्रा में, ईस्ट में, सॉरी हाँ ईस्ट में, अमीबा में, ईस्ट में, प्लाज्मोडियम में और लेस्मानिया में। तो ईस्ट करोगे अलैंगिक जनन, वो तो हमारा मुकुलन हो गया था, अलग मुकुलन, ठीक है। अलैंगिक जनन मुकुलन दोनों एक साथ दिया गया। तो अलैंगिक जनन मुकुलन, मुकुलन वैसे हाइड्रा में होता ही है, लेकिन अलैंगिक जनन मुकुलन किसमें होता है? ईस्ट में होता है। अब देखो क्वेश्चन नंबर लास्ट है नहीं ऑप्शनल में, प्राकृतिक वर्णवाद का प्रतिपादन किसने किया था? तो आपको बता दें इस बार तो ये कोर्स में है नहीं प्राकृतिक वर्णवाद के नियम। तो प्राकृतिक वर्णवाद का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसके लिए डार्विन ने इसका नियम दिया था, डार्विन ने। वही आपको पता तो है, जिराफ के गर्दन की बात, सर्प के पैरों की बात, मनुष्य के पूंछ की बात, एग्जाम्पल तो या, याद है आपको, पहलवान के बच्चे पहलवान क्यों नहीं होते हैं, ये सब तो आपको अध्ययन करवाई दिया था, बस वही। लेकिन बशर्ते क्या है, इस बार सिलेबस में नहीं है ये, ठीक है। तो बी पार्ट सही है, डार्विन ने। अब उपखंड खा में आ जाओ, उपखंड मतलब का में, फिर से एक बार उपखंड का में एक मोटर बाइक पर पीछे आ रहे किसी अन्य वाहनों को देखने के लिए दो मीटर वक्रता त्रिज्या का एक उत्तल दर्पण लगा है। बाइक के पीछे आ रहे वाहन की जिसकी दूरी मोटर बाइक से चार मीटर की है, गणना करके बताइए कि प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर कहां पर दिखेगा, किरण आरेख भी समझाइए, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, हम इतने को रेस करके फिर क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो इतने को रेस करके फिर क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर हम लोग उपखंड बा में, हम लोग मतलब खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न है जो उपखंड का है हमारा। तो एक मोटर बाइक पर पीछे से आ रहे किसी अन्य वाहनों को देखने के लिए, एक चीज ध्यान रखना कि चाहे मोटर बाइक हो चाहे कार हो, कोई भी वाहन हो, वाहनों में हम लोग क्या करते जानते हो, पीछे के जो दृश्य है, पीछे का जो दृश्य देखने के लिए हम लोग अपने वाहनों में उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। उत्तल दर्पण का प्रयोग क्यों करते हैं जानते हो आप लोग? उत्तल दर्पण का प्रयोग इसलिए करते हैं कि उत्तल दर्पण का काम होता है प्रतिबिंब को छोटा बनाना और सीधा बनाना, ठीक, इसीलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। हाँ, तो इनका कहना क्या है, एक मोटर बाइक पर पीछे से आ रहे अन्य वाहनों को देखने के लिए दो मीटर वक्रता त्रिज्या, इसको आर से लिखना, उत्तल दर्पण लगा हुआ है, बिल्कुल सही बात है। बाइक के पीछे से आ रहे एक वाहन जिसकी दूरी मोटर बाइक के समय किसी समय चार मीटर की है, चार मीटर का मतलब वस्तु की दूरी चार मीटर है, और गणना करके बताइए कि उसका प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर और कहाँ बनेगा, और किरण आरेख बनाकर भी आपको समझाना है, ठीक है, समझा देते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा पहला ही है अब की बार, ठीक, क्वेश्चन नंबर जो है पहला, तो लिखेंगे हम लोग उत्तर एक, उत्तर एक, उत्तर एक ही है। देखो सबसे पहली बात तो है दो मीटर वक्रता त्रिज्या, तो आर बराबर दो मीटर, और इसके बाद है वस्तु की दूरी, तो यू बराबर चार मीटर, यू बराबर चार मीटर, और प्रतिबिंब यानी वी बराबर हमारे पास क्वेश्चन मार्क। अब एक चीज आपको यहां पर विशेष ध्यान देना होगा, कि हम लोग यहाँ पर एफ निकालेंगे, उससे पहले वस्तु की दूरी चाहे उत्तल दर्पण हो अवतल दर्पण हो माइनस में होता है, इसमें माइनस में करोगे तो हम लोग एफ बराबर फार्मूला जानते हैं कि एफ बराबर फार्मूला होता है आर बटे दो। यहाँ पर हम लोग इस फार्मूले के अकॉर्डिंग एफ बराबर हम लोग लिखेंगे आर का मान दो बटे दो अर्थात यफ बराबर एक मीटर। अब हम लोग दर्पण सूत्र लगा देंगे। दर्पण सूत्र क्या होता है, देखो दर्पण सूत्र, दर्पण सूत्र एक बटे एफ बराबर एक बटे वी प्लस एक बटे यू. लेंस में यहाँ पर माइनस कर देना, दर्पण में प्लस कर देना, तो एक बटे एक बराबर एक बटे वी और यहाँ पर प्लस आपका हो जाएगा एक बटे माइनस चार, ठीक। तो ये हो जाएगा आपके पास एक बटे एक प्लस एक बटे चार, इसे पक्षांतर करके ले आएंगे एक बटे वी, दोनों का एलसीएम हो जाएगा आपके पास चार, चार एकम चार प्लस एक एकम एक बराबर आपके पास एक बटे वी, तो ये हो जाएगा एक बटे वी बराबर हो जाएगा पाँच बटे चार, ठीक। इसको उल्टा कर लोगे तो v बराबर हो जाएगा चार बटे पाँच, तो v बराबर हो जाएगा भागना खाई जीरो दशमलव आके जीरो बढ़ा लिया, तो ये हो जाएगा पाँच अट्ठे चालीस। तो हम लोग क्या कहेंगे, जो प्रतिबिंब है हमारा कितने दूरी पर है, जीरो दशमलव आठ मीटर की दूरी पर है, मतलब एक मीटर से भी कम। अर्थात हम लोग कहेंगे कि वस्तु चार मीटर की दूरी पर है और प्रतिबिंब हमारे पास इतने दूरी पर बनेगा, ठीक है। हाँ, इनका और क्या कहना है, और क्या कहना है, आ, चार मीटर गणना करके बताइए प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर और कहाँ बनेगा, किरण आरेख बनाकर भी समझाइए, किरण आरेख बनाकर भी समझाइए। तो कौन सा दर्पण है, तो हम लोग कहेंगे हमारे पास है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण किसे कहते हैं, उसका उभरा हुआ पृष्ठ परावर्तक हो और दबा हुआ पृष्ठ जो है, मतलब इस प्रकार समझना आप लोग, दबा हुआ पृष्ठ पर पॉलिश हो, दर्पण में दबा हुआ पृष्ठ पॉलिश हो, उभरा हुआ पृष्ठ परावर्तक हो। यहां पर हम लोग जानते हैं हमारे पास P है, मतलब ध्रुव है, एम एन दर्पण का द्वारक है, ये मुख्य अक्ष है, और यहाँ मान लो कि यहाँ कहीं पर भी वस्तु है, वस्तु कितनी दूरी पर है, देखो समझना आप लोग, जैसे यहाँ पर वस्तु वस्तु चार मीटर की दूरी पर है, वस्तु कितने मीटर की दूरी पर है, चार मीटर की दूरी पर है। हमेशा दूरी हम लोग कहाँ से नापते हैं, ध्रुव से नापते हैं। मान लो कि यहाँ से ध्रुव से ये हमारे पास वस्तु है जो कि चार मीटर की दूरी पर है। वस्तु को लिखते हैं हम लोग ए बी से। वस्तु से हमेशा कितनी किरणें निकलती है, दो किरणें निकलती है, दोनों किरणें जहां पर मिलेंगी वहां बनेगा प्रतिबिंब, ठीक है। लेकिन परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात तो हम लोग क्या करेंगे कि एक किरण ले जाते हैं मुख्य अक्ष के समांतर, जो किरण मुख्य अक्ष के समांतर होकर आती है फिर वो फोकस से होकर जाना चाहिए, लेकिन उत्तल दर्पण में ये किरण ऐसे यूं निकलती है, ठीक, अपवर्तन परावर्तन के पश्चात। फिर एक किरण हम लोग कहाँ से ले जाएंगे, तो ध्यान रखना कि वस्तु से हमेशा दो किरणें निकालेंगे, वस्तु से हमेशा कितनी किरणें निकालेंगे हम लोग, दो किरणें। तो एक किरण को यू टारगेट लेकर ले जाएंगे, मान लो कि यहां पर फोकस है, ठीक, यहां पर फोकस है, फोकस कैपिटल से लिखो, तो यहां पर आपके पास वक्रता केंद्र सी है। तो एक किरण अगर मुख्य अक्ष के समांतर होकर जा रही है तो एक किरण को टारगेट बना दो यू फोकस से। लेकिन एक चीज, अगर किरण फोकस से ले जाओगे तो फिर किरण मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। एक काम करते हैं, किरण को हम लोग वक्रता केंद्र से निकल ले आते हैं। अगर किरण वक्रता केंद्र से होकर जाएगी तो फिर वो सीधे निकल जाती है। तो हम लोग एक काम करते हैं, वस्तु इसको वक्रता केंद्र से ले आते हैं। इस किरण को यहां से ना दर्शाकर यहां पर दर्शा दे रहे हम लोग, ठीक है, यहां पर दर्शा दे रहे, दे रहे हम लोग, ठीक है। और ये अपवर्तन के पश्चात यूं चली जाएगी, सॉरी परावर्तन के पश्चात यूं चली जाएगी। लेकिन फिर से एक बार समझो, आपको आराम से समझा देते हैं। कोई भी दर्पण हो, दो किरणें निकलेंगी, दोनों किरणें परावर्तन के पश्चात जहां पर मिलेंगी वहां बनेगा प्रतिबिंब। एक किरण हम लोग मुख्य अक्ष के समांतर ले गए और यूं परावर्तन हुआ। एक किरण हम लोग यहाँ पर ध्रुव से टकरा कर हम लोग देखा, क्योंकि इसका परावर्तन पूर्ण परावर्तन हो गया, दोनों किरणें कहीं पर मिलने की संभावना नहीं है, तो ऐसे कंडीशन में तो प्रतिबिंब बनेगा नहीं। तो इसके लिए हम लोग आभास करते हैं, मानते हैं। क्या मानते हैं, समझना। माना कि इस प्रतिबिंब को, अब ये मुख्य अक्ष के समांतर तो फोकस होकर जाएगी, तो इसको फोकस से टारगेट करते हुए ले जाओ, फोकस से टारगेट करते हुए इसको ले जाओ, और इस किरण को अगर पीछे की ओर खींचेंगे तो ये किरणें यूं जाएगी, ये किरणें यूं जाएगी, या आप लोग इसको डायरेक्टली वक्रता केंद्र से भी ले, लिया जा, जा सकते थे, ठीक, यूं जाएगी। तो यहां पर दोनों किरणें मिल रही है, तो यहां बनेगा आपका प्रतिबिंब, ये बनेगा आपका प्रतिबिंब। तो प्रतिबिंब ए डैश बी डैश जो है ये है क्या है, प्रतिबिंब। तो ये हो गया आपके पास किरण आरेख। तो प्रतिबिंब क्या है, प्रतिबिंब वास्तविक एक आभासी है, तो प्रतिबिंब है जो है आभासी। उल्टा है कि सीधा है, तो प्रतिबिंब सीधा है, ठीक है। वस्तु से छोटा है कि बड़ा है, तो वस्तु से छोटा है। ये हो गया किरण आरेख। अब देखो क्वेश्चन नंबर आप लोग दो, तो आप लोग लिखोगे उत्तर दो, ठीक है, इसे बोर्ड एग्जाम में लिखोगे आप लोग उत्तर दो। उत्तर दो में क्या है, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति अधिक से अधिक 100 मीटर की दूरी तक ही देख सकता है। तो निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितने मीटर की दूरी पर देख सकता है, 100 मीटर की दूरी पर देख सकता है। गणना कीजिए कि सही दृष्टि के लिए अर्थात अनंत दूरी तक देखने के लिए उसे किस प्रकृति एवं किस फोकस दूरी का लेंस का प्रयोग करना होगा। अब देखो, निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं? व्यक्ति का निकट दृष्टि दोष, निकट क्लियर दूर गड़बड़। निकट की वस्तु तो दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? निकट दृष्टि दोष। क्लियर? तो निकट दृष्टि दोष अधिकतम अधिक से अधिक 100 मीटर की दूरी तक ही देख सकता है। गणना कीजिए उसे सही दृष्टि के लिए अर्थात अनंत दूरी तक देखने के लिए उसे किस प्रकृति का और फोकस दूरी का लेंस का प्रयोग करना होगा। समझो पहले, मान लो कि वस्तु जो है वो अनंत पर है, वस्तु जो है वो कहां पर है? अनंत पर है, ठीक। अब एक चीज ध्यान रखना, निकट दृष्टि दोष के लिए कौन सा लेंस का प्रयोग करते हैं? अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, इसीलिए हम लोग यू हम लोगों ने माइनस में ले लिया। और जो हमारे पास प्रतिबिंब है वो कितने मीटर की दूरी पर है? हमारे पास 100 मीटर की दूरी पर है, ठीक है। हाँ, लेंस, इनका कहना है कि यफ जो है ये क्वेश्चन मार्क में है, तो यहाँ पर हम लोग अपने नेत्रों में लेंस का प्रयोग करते हैं, दर्पण का प्रयोग तो करते नहीं है। तो लेंस सूत्र लगाएंगे यहाँ पर, तो हम लोग लगाएंगे लेंस सूत्र। लेंस सूत्र, लेंस सूत्र होता है एक बटे एफ बराबर एक बटे वी माइनस एक बटे यू. बशर्ते यहाँ पर माइनस कर दो तो लेंस और प्लस कर दो तो दर्पण। यहाँ पर एक बटे एफ की जगह आप लोग क्या लिखोगे? एफ लिखो। एक बटे वी की जगह क्या लिखोगे? माइनस सौ लिखो, और माइनस एक बटे माइनस इन्फिनिटिव, तो ये तो इन्फिनिटिव का एक बटे इन्फिनिटिव का मान होता है जीरो, तो ये जाएगा एक बटे एफ बराबर एक बटे सौ, ठीक। तो एफ एकम एफ और माइनस सौ एकम सौ, तो कितने मीटर की दूरी पर? फिर सौ मीटर की दूरी पर। इनका कहना क्या है? इनका कहना है कि किस प्रकृति मतलब कितनी फोकस दूरी का लेंस का प्रयोग करना होगा, तो 100 मीटर दूरी का फोकस लेंस का प्रयोग करना होगा। और किस लेंस का प्रयोग करना होगा? तो माइनस में है, तो सभी माइनस में है, यू वी एफ सभी माइनस में है, तो हम लोग कहेंगे अवतल लेंस का प्रयोग करना होगा इसको। इनको कौन सा लेंस का प्रयोग करना होगा? अवतल लेंस। अवतल लेंस में सभी माइनस में होता है, यू वी एफ, तो देखो यू वी एफ सभी माइनस में है। हाँ, तो इनका कहना है कि किरण आरेख बनाकर भी समझाइए। किरण आरेख, तो सबसे पहले जब किरण आरेख बनाएंगे तो एक अवतल दर्पण, सॉरी अवतल लेंस बनाएंगे। अवतल लेंस किसे कहते हैं? वह लेंस जो किनारों पर मोटा, मोटा बीच में पतला हो, उसे अवतल लेंस कहते हैं, ठीक है। वह लेंस जो किनारों पर पतला बीच में मोटा हो उसे अवतल लेंस कहते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से है, कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से है। यहां पर प्रकाशिक केंद्र पर डाल दो अभिलंब, ये हो गया लेंस का मुख्य अक्ष। ये क्या हुआ? लेंस का मुख्य अक्ष। वस्तु कहां पर है? अनंत पर है। वस्तु कहां पर है? अनंत पर है। ये वस्तु है, वस्तु है, ए बी जो है ये वस्तु है, ठीक।
ए बी जो है ये वस्तु है जो कि कहां पर है, अनंत पर है। वस्तु से कितने किरणें निकलती है? वस्तु से दो किरणें निकलती है। देखो यहां पर इस लेंस के लिए ये हमारे पास फोकस, ये हमारे पास वक्रता केंद्र है। इस लेंस के दो पार्ट्स ना, इस पार्ट्स के लिए यहां पर ये फोकस और यहां पर ये वक्रता केंद्र, ये इस, इस लेंस के लिए ध्रुव, ये इस लेंस के लिए ध्रुव, ठीक है। वस्तु अनंत पर है, वस्तु से दो किरणें निकलती है, ठीक, वस्तु से दो किरणें निकलती है, एक यू किरणें निकलेंगी, एक किरणें हम लोग यू ले जाएंगे, और जो किरणें मुख्य अक्ष के समांतर हो तो वो किरणें किससे होकर जाती है, फोकस से होकर जाती है। जो किरणें मुख्य अक्ष के समांतर हो वो किरणें किससे होकर जाती है, फोकस से होकर जाती है। तो यू ये किरणें जो है ये फोकस से होकर जाएंगी, ये किरणें जो है ये फोकस से होकर जाएंगी, और दोनों जहां मिलेंगी वहां बनेगा प्रतिबिंब। तो यहां बना प्रतिबिंब, ठीक। तो ये हो गया किरण आरेख। थोड़ा सा पॉइंट इसमें समझना है, पॉइंट ये समझना है कि इन किरणें, ये जो किरणें ना, ये किरणें ऐसी निकलती है दर्पण से, ऐसी निकलती है, मतलब यहीं से निकाल दो, यहां से ना निकाल के यहीं से निकाल दो, ये किरणें ऐसे निकलेंगी। तो इसको हम लोग पीछे की ओर खींच के लाते हैं, मतलब ये वास्तविक प्रतिबिंब नहीं, ये आभासी है, ये आभासी है, ठीक है। तो इसे फिर से एक बार समझो, जब ये किरणें यूं आती है तो यूं जाती है, यूं आती है तो यूं जाती है, तो हम लोग इसको पीछे की ओर खींच के ला रहे हैं कि प्रतिबिंब बनाने के लिए, ठीक है, प्रतिबिंब, ये पॉइंट ध्यान रखना। अब देखो क्वेश्चन नंबर आपका तीन में ओम का नियम क्या है। सबसे पहले आप लोग हेडिंग क्या डालोगे उत्तर तीन में, आप लोग डालोगे उत्तर तीन, उत्तर तीन, और हेडिंग डालोगे ओम का नियम। ओम का नियम किसे कहते हैं? यदि किसी चालक की भौतिक अवस्थाएं, भौतिक अवस्था जानते हो जैसे ताप, दाब, लंबाई आदि में अगर परिवर्तन ना किया जाए तो विभवांतर और धारा का जो अनुपात है वो एक नियतांक होता है, उसे हम लोग ओम का नियम कहते हैं। क्या पूछा उन्होंने, ओम का नियम क्या है, इसकी व्याख्या संबंधित विद्युत परिपथ बनाकर सिद्ध कीजिए कि यह भी बताइए कि विद्युत चालक प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है। अच्छा, तो फिर देखिए फिर से, तो देखो परिपथ हमने बना दिया। इसमें परिपथ क्या है जानते हो? इसमें क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन में यह था कि संबंधित विद्युत परिपथ बना परिपथ बनाकर ज्ञात कीजिए, इसकी व्याख्या कीजिए, यह भी बताइए कि चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो देखो ओम का नियम किसे कहते हैं, इस नियम के अनुसार यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था अवस्था अगर अपरिवर्तित रहे तो चालक में बहने वाली धारा और विभवांतर के विभवांतर जो बहने वाली धारा जो है वो विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। अर्थात आपको बता दें कि बहने वाली धारा जो है विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है, यानी यहाँ पर दर्शा दे रहे हैं हम, हाँ, धारा आई जो है वो अनुक्रमानुपाती वी के है, आई जो है अनुक्रमानुपाती वी के है, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर एक नियतांक लेते हैं, इसको आई से भी कर सकते हैं, वी अनुक्रमानुपाती आई, अनुक्रमानुपाती हटाने पर नियतांक लेते हैं तो वी बराबर हम लोग लेंगे यहाँ पर आ, आई और अनुक्रमानुपाती में हम लोग हटा के नियतांक लेंगे आर, या हम लोग कह सकते हैं वी बटे आई बराबर हमारे पास हो जाएगा आर। तो ये चालक का जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध किसे कहते हैं? विभवांतर और धारा के अनुपात को हम लोग प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है। प्रतिरोध का काम क्या होता है? धारा के मार्ग में बाधा उत्पन्न करना, प्रतिरोध का काम हो गया। तो यहाँ पर प्रतिरोध किन किन, देखो यहाँ पर चित्र तो आपको बना दिया हमने, चित्र में क्या है, ये बैटरी है जो कि सप्लाई करने का काम कर रही है, यहाँ पर मतलब धारा प्रवाहित कर रही है, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है हमारे पास, दो धारा यूं जा रही है ऐसे, और यहाँ पर क्या है कुंजी, ठीक, कुंजी काम क्या होता है, ऑन ऑफ करना। ये क्या है अमीटर, धारा को मापना। ये क्या है वोल्ट मीटर, वोल्टेज को मापना। ये क्या है वोल्ट मीटर, वोल्टेज को मापना, विभव को मापना। ये क्या है प्रतिरोध, धारा के मार्ग में बाधा उत्पन्न करना, ठीक है। और ये क्या है धारा नियंत्रक, धारा को नियंत्रित करना, ठीक है। तो ये तो आपके पास चित्र हो गया। यहाँ पर चालक के प्रतिरोध जो की निर्भरता, चालक के प्रतिरोध किस किस कारकों पर निर्भर करता है? प्रतिरोध, प्रतिरोध लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात जितनी लंबाई बढ़ाओगे, लंबाई में अगर वृद्धि होगी तो प्रतिरोध के मान में भी प्रतिरोध भी बढ़ेगा। अगर लंबाई में वृद्धि करोगे तो प्रतिरोध भी वहां पर बढ़ेगा। प्रतिरोध जो है चालक के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होता है। इसका मतलब है अगर प्रतिरोध क्षेत्रफल जितना अधिक करोगे प्रतिरोध का मान उतना ही कम होगा। और प्रतिरोध जो है उसके ताप के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात ताप में वृद्धि करोगे तो प्रतिरोध के मान में भी वृद्धि होगा, वृद्धि करोगे मतलब अगर ताप में वृद्धि करोगे आप लोग तो प्रतिरोध का मान भी बढ़ेगा। अगर लंबाई में वृद्धि करोगे तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा। अगर क्षेत्रफल में वृद्धि करोगे तो प्रतिरोध का मान फिर कम हो जाएगा, ठीक। बस ये है निर्भरता इसकी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार में न्यूमेरिकल्स है, तो चार से पहले इतनी का शॉर्ट कर लो, फिर क्वेश्चन नंबर चार ही करेंगे अभी हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार को देखो, क्वेश्चन चार में है तीन प्रतिरोध चार ओम, छह ओम तथा बारह ओम के हैं, ठीक, तीन प्रतिरोध है और इन्हें बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ने पर परिपथ में धारा का मान ज्ञात कीजिए। नंबर एक, प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। नंबर दो, प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ा गया है और बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध नगण्य है। देखो सबसे पहले कंडीशन में इनका क्या कहना है, आ, उत्तर चार है, हाँ उत्तर चार, तो हम लिखेंगे उत्तर चार, ठीक। तो उत्तर चार, तो हम लोग लिखेंगे आर वन बराबर हमारे पास क्या है चार ओम, आर टू बराबर हमारे पास है छः ओम और आर थ्री बराबर हमारे पास है बारह ओम और वी बराबर है बाईस वोल्ट, ठीक है। तो देखो सबसे पहले धारा आप लोग ज्ञात करोगे, मतलब आप लोग आई बराबर क्वेश्चन मार्क दोनों क्रम में जोड़ लो। सबसे पहले हम लोग किस क्रम में जोड़ेंगे, सबसे पहले हम लोग प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे। तो श्रेणी क्रम, तो श्रेणी क्रम का फार्मूला होता है आर बराबर R one plus R two plus R three, ठीक है। इसके बाद हम लोग जोड़ेंगे समांतर क्रम, अर्थात इसको हम लोग पार्श्व क्रम भी कहते हैं। तो एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे आर टू प्लस एक बटे आर थ्री, ठीक है। तो हम लोग सिंगल प्रतिरोध ज्ञात कर लेंगे, फिर हम लोग आराम से ज्ञात करेंगे। तो देखो हमारे पास आर बराबर हमारे पास क्या क्या है, चार है प्लस छः है प्लस बारह है। तो आर बराबर हमारे पास चार छः दस दस बीस बाईस ओम, ठीक। और एक बटे आर बराबर एक बटे चार प्लस एक बटे छः प्लस एक बटे बारह। अब यहां पर आप लोग ध्यान रखना कि इसको हम लोग जो है किस क्रम में, समांतर क्रम में। अब एलसीएम लेके हल करते हैं इसको, ठीक है। तो जब एलसीएम लेके हल करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटे आर बराबर, यहां पर सबका एलसीएम क्या होना चाहिए, पहाड़ पड़ते ही जैसे बारह एलसीएम है, क्योंकि चार के पहाड़ में छह के पहाड़ में भी बारह है, तो चार तीया बारह तीन से गुणा कर लो, छह दूनी बारह ऊपर दो से गुणा कर लो, बारह एकम बारह ऊपर एक से गुणा कर लो, तो एक बटे आर बराबर ये हो जाएगा छः, छः बटे बारह अर्थात छः एकम छः दूनी बारह, अर्थात आर एकम आर बराबर दो एकम दो, तो आर बराबर दो ओम। अब देखो इनका कहना क्या है, हम लोगों ने दोनों ज्ञात कर लिया, ठीक है। अब धारा का मान आप लोग ज्ञात कीजिए। तो धारा के लिए जब भी वी आई आर हो तो ओम का नियम लगाते हैं हम लोग, क्या लगाते हैं, ओम का नियम, ठीक है। तो ओम के नियम से वैसे हम लोग आई बराबर ई बटे आर प्लस आर भी लगा सकते थे, लेकिन नहीं लगा रहे क्योंकि आंतरिक प्रतिरोध नगण्य है, तो हम लोग लगाएंगे ओम का नियम। ओम का नियम ये होता है कि V बटे आई बराबर आर, अर्थात हम लोग आई ज्ञात करेंगे तो आई बराबर V बटे आर, क्या हो जाएगा, आई बराबर V बटे आर। तो यहाँ पर दो बार लगाएंगे, एक बार लगाएंगे आई बराबर V के जगह हम लोग क्या लगाएंगे, V के जगह लिखेंगे हम लोग बाईस बाईस, आर के जगह लिखेंगे बाईस, ये कैंसिल, तो आई बराबर एक एम्पियर, एक आंसर। पुनः आई बराबर V बटे आर, V के जगह लिखोगे हम लोग बाईस और आर के जगह लिखोगे दो, तो कैंसिल होकर ग्यारह, तो आई बराबर ग्यारह एम्पियर। तो हमारे पास दो आंसर है, एक आंसर है आई बराबर एक एम्पियर और एक आई बराबर ग्यारह एम्पियर, ठीक। ये दोनों हमारे पास, यही तो इनका कहना था, हाँ। तो अब देखो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में यह है कि घरों की वायरिंग के परिपथ में मेन फ्यूज का कार्य है। एक कमरे में विद्युत बल्ब रेगुलेटर सहित एक पंखा तथा एक प्लग पॉइंट को विद्युत मेन से जोड़ता है। आवश्यक विद्युत परिपथ बनाइए। देखो विद्युत परिपथ बनाकर इसको समझाना है तो देखो हम लोग लिखेंगे उत्तर चार का अथवा, अगर हम लोगों को ये नहीं करना है तो उत्तर चार का अथवा, तो हम लिखेंगे उत्तर चार का अथवा। देखो अब हम लोगों ने इसको चित्र, इसकी जो चित्र है वो बना दिया है और लिख दिया, ठीक है। इसमें काम क्या था, घरों की वायरिंग में मेन फ्यूज का कार्य क्या है, मेन फ्यूज का कार्य क्या है। तो हम लोग हेडिंग डालेंगे फ्यूज का कार्य। तो फ्यूज का कार्य, फ्यूज के जो कार्य है, तो फ्यूज के कार्य क्या है। सबसे पहली बात तो फ्यूज का कार्य क्या है, जिस हमारे घरों में कभी-कभी क्या होता है कि धारा के मान में बहुत वृद्धि हो जाती है, बहुत अधिकतम, मान लो कि अचानक क्या हुआ कि धारा के मान, किसी तार में धारा प्रवाहित हो रही हो और धारा के मान में अचानक वृद्धि होने से जो आवश्यक उपकरण जैसे TV, cooler, fridge, washing machine वगैरह वगैरह जो है, ये उपकरण क्षति होने का भय रहता है। इस क्षति से बचने के लिए हम लोग फ्यूज तार लगाते हैं, ठीक है। पहले समझना, टॉपिक समझना, फ्यूज तार लगाते हैं। फ्यूज तार का काम क्या होता है कि विद्युत परिपथ में फ्यूज एक सुरक्षा युक्ति के रूप में कार्य करता है। विद्युत परिपथ में फ्यूज एक सुरक्षा युक्ति का कार्य करता है, मतलब इसी बचाने में ये सहायता प्रदान करता है। प्रत्येक फ्यूज में अधिकतम धारा वहन करने की क्षमता होती है। प्रत्येक फ्यूज तार में बहुत अधिक धारा प्रवाहित अगर हो तो उसको गहन करने की क्षमता होती ही है। कोई फ्यूज तार हो उसमें बहुत अधिक धारा गहन करने की क्षमता होती है, ग्रहण करने की क्षमता होती है। जब धारा इस निश्चित परिमाण से भी अधिक होती है तो फ्यूज तार गल जाता है और विद्युत परिपथ टूट जाता है, जिससे क्षति होने से बच जाती है। यही मेन फ्यूज का कार्य है, बस यही मेन फ्यूज का कार्य है। तो जब किसी परिपथ में धारा के मान में वृद्धि हो जाती है तो क्या होता है कि फ्यूज तार जो है बहुत अधिक धारा ग्रहण करने की क्षमता होती है और उसकी ग्रहण करने की क्षमता से भी अधिक धारा अगर मान बढ़ जाए तो फिर फ्यूज तार गल जाता है, पिघल जाता है और परिपथ में जो आवश्यक उपकरण है टीवी, कूलर, वॉशिंग मशीन वगैरह वगैरह, ये सब बच जाते हैं हमारे, ठीक है। अच्छा, इससे क्वेश्चन और पूछा जाता है कि आजकल जो है हम लोग फ्यूज के स्थान पर एमसीबी क्यों प्रयोग कर रहे हैं? तो देखो इसका प्रयोग करने का रीजन ये है, फ्यूज तार गल जाता है जिसको बार बार बदलना पड़ता है हम लोगों को, ठीक है, बार बार बदलते हैं हम लोग। तो इससे हम लोगों का क्या होता है कि एमसीबी का काम क्या होता है कि जैसे ही मान लो कि धारा के मान में अगर वृद्धि हो जाती है तो फिर एमसीबी का जो ऑन ऑफ है वो स्विच जो है वो नीचे गिर जाती है और नीचे गिर, गिरने से फिर हम लोग उसको आसानी से ऊपर उठा देते हैं। तो इसमें हम लोगों को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, इसीलिए हम लोग फ्यूज़ के स्थान पर एमसीबी का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो परिपथ है। सबसे पहले तो आप इस परिपथ को समझो। सबसे पहले हमारे घरों में जो वायर होते हैं, हम लोग जानते हैं तीन वायर होते हैं, ठीक है, तीन वायर होते हैं, कौन कौन से, एक रेड, एक ब्लैक और एक ग्रीन। जो कि ग्रीन को हमने यहाँ पर नहीं दर्शाया, यहाँ पर हमने दो दर्शाया हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर एक होता है हमारे पास, क्या होता है, देखो ये हमारे पास वायर है, तो ये हमारे पास वायर है, गर्म तार है, ठीक है, मतलब दोनों, अरे उदासीन तार है। तो एक होता है हमारे पास रेड, एक ब्लैक और एक हमारे पास होता है ग्रीन। ग्रीन जो होता है वो होता है हमारे पास अर्थिंग के लिए, वो होता है अर्थिंग के लिए ग्रीन, ठीक है। और एक होता है हमारे पास फेज के लिए और एक होता है न्यूट्रल के लिए। तो देखो ये हमारे पास ये उदासीन तार है, ये वाला जो तार है ये तार उदासीन तार है, ये न्यूट्रल तार है, न्यूट्रल तार है, ठीक है। और ये हमारे पास जो ऊपर वाला तार है ये गर्म तार है, तो यानी ये रेड है, ये ब्लैक है, और एक तार जो है वायर जो हमने नहीं दिखाया जो कि अर्थिंग से होता है, ठीक है, तीन वायर होता है। सबसे पहले जो हम लोग खंबे से जो दो दो तार ले आते, मतलब एक ही तार ले आते हैं, उसमें दो होते ही है, ठीक है, दो वायर टाइप के। तो एक को हम लोग कहाँ क्या करते हैं, एक को हम लोग मीटर, ये सबसे पहले मीटर के पास ले आते हैं, मीटर में हम लोग दोनों तारों को वायरिंग को फिट करते हैं, दोनों वायरिंग को फिट करते हैं। फिर हम लोग क्या करते हैं कि इस तार को फिर उसी तार को हम लोग अपने घरों में ले आते हैं। सबसे पहले उस तार को हम लोग कहाँ फिक्स करते हैं, उस तार को सबसे पहले हम लोग फ्यूज में फिक्स करते हैं, फ्यूज में, ठीक है, फ्यूज में फिक्स करते हैं। फ्यूज में फिक्स करने के बाद उसको अगर देखो इसमें एक प्लग पॉइंट होता है, प्लग पॉइंट अगर लगाना चाहो तो प्लग पॉइंट भी लगा सकते हो, इसके पास प्लग पॉइंट लगा दो कि उसमें सारे प्लग लगा सकते हैं हम लोग, घरों के सारे प्लग लगा सकते हैं, ठीक है। अगर प्लग पॉइंट लगाना तो इसके बाद प्लग पॉइंट लगाते हैं। इसके बाद उस प्लग की सहायता से हम लोग पहले एक प्लग लगाते हैं विद्युत बल्ब में, फिर एक प्लग लगाते हैं हम लोग पंखों में, एक प्लग लगाते हैं मान लो कि टीवी, मतलब अनेक ऐसे प्लग पॉइंट से हम लोग वितरण कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे पास देखो इस चित्र को ध्यान से देखना कि ये रेगुलेटर है, ठीक है, इसे रेगुलेटर को बना दिया हमने। इसमें पूछा भी गया था पंखों, एक पंखे के लिए मतलब परिपथ बनाइए जिसमें रेगुलेटर भी हो, तो हमने पंखे के लिए बना दिया जिसमें रेगुलेटर भी है, ठीक है। तो कर लो शॉर्ट इतने का, तो फिर हम लोग आगे क्वेश्चन करते हैं। अब देखो हम लोग जो है, हम लोग करेंगे उपखंड खा, यानी केमिस्ट्री में पहुंच गए हम लोग। तो देखो केमिस्ट्री में हम लोग जब पहुंचे हैं तो हल करते हैं इसको फिर। हाँ, निम्नलिखित यौगिकों में संरचना चित्रित कीजिए, संरचना चित्रित कीजिए मतलब होता है संरचना बनाइए। देखो पाँच, उत्तर पाँच, उत्तर पाँच में है आप लोग संरचना बनाओगे तो कुछ इस प्रकार से बनाओगे। सबसे पहले है प्रोपेनल, प्रोपेनल सबसे पहले देखो नल के लिए, सबसे पहले आपको बताते हैं कि प्रोप के लिए, प्रोप के लिए और नल के लिए। तो नल के लिए सी एच ओ का होना जरूरी है, सी ओ एच हो तो इसे हम लोग पढ़ते हैं अल। तो देखो इसको हम लोग जब बनाएंगे तो कितने कार्बन है, प्रोप, प्रोप का मतलब हो गया मेथ एथ प्रोप, तीन कार्बन होने चाहिए। आपको गिनती हमने सिखाई थी, हमने गिनती सिखा दिया था आपको, meth eth prop but pent hex hept oct non dec. तो सेम वही कंडीशन है यहाँ पर। प्रोप का मतलब हो गया कितने कार्बन, तीन कार्बन, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो मेथ एथ प्रोप। अब यहां पर समझना प्रोपेनल, तो आपके पास प्रोपेनल आप लोग जब दिखाओगे ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग दिखाते हैं, देखो एक दो तीन, कार्बन के कितने बंध होने चाहिए? चार। तो एक दो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। सबसे पहले तो कार्बन के पास कितने बंध होने चाहिए? चार बंध होने चाहिए। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एच दिखाएंगे, यहाँ पर एच दिखाएंगे, यहाँ पर एच दिखाएंगे, यहाँ पर एच दिखाएंगे, यहाँ पर एच दिखाएंगे। अब यहाँ पर देखो हमारे पास सी एच ओ बचा है, तो हम लोग यहाँ पर एक काम करते हैं, एच दिखाते हैं। अब ओ को यहाँ दिखाएंगे तो ये खाली हो जाएगा, तो ओ को चाहिए डबल बॉन्ड, तो यहाँ पर हम लोग डबल बॉन्ड दिखाते हैं, तो सी एच ओ। तो ये हो गया संरचना सूत्र। इस सूत्र को ऐसे भी हम लोग दिखा सकते हैं, कैसे समझना, जैसे मान लो कि हम लोग दिखा सकते हैं C S three single bond C S two, C S three single bond C S two और सिंगल बॉन्ड, या तो इसी के साथ दिखा दो सी एच ओ, ठीक, या तो फिर इसको हम लोग ऐसे भी दिखा सकते हैं C S three C S two single bond C H O, ठीक है। अब देखो, अब आपके पास दूसरे नंबर में क्या है, दूसरे नंबर में क्या है, दूसरे नंबर में है आपके पास दो मेथिल पेंटोइक अम्ल, दो मेथिल पेंटोइक अम्ल। तो खा नंबर में है दो मेथिल पेंटोइक अम्ल, दो मेथिल पेंटोइक अम्ल। इसका मतलब क्या है? पेंटोइक अम्ल, ठीक है। इसका मतलब कितने अम्ल के लिए, पेंटोइक के लिए क्या चाहिए? ओइक के लिए हमारे पास सी ओ ओ एच समूह हो, इसे हम लोग ओइक समूह कहते हैं, ठीक। क्या कहते हैं? ओइक। शायद छोटी की मात्रा है बड़ी मात्रा है? हाँ छोटी है, यहाँ पर भी छोटी ही है और यहाँ पर भी छोटी ही, ठीक है। हाँ तो देखो पेंटोइक अम्ल, तो पेंटोइक, पेंट के लिए कितने कार्बन होना जरूरी है? पांच कार्बन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि पांच का नाम ही होता है पेंटोइक। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, पेंट के लिए पांच कार्बन, तो एक दो तीन चार पांच, प्रत्येक कार्बन को कितने कितने बंद चाहिए? चार चार बंद चाहिए। तो प्रत्येक कार्बन को चार चार बंद चाहिए, तो चार चार बंद है। तो प्रत्येक कार्बन को हम लोगों ने कितने कितने बंद दर्शा दिए? चार चार बंद से हम लोगों ने दर्शा दिया। अब जो मेथिल है, वो मेथिल जो है वो दो पर है, और सी एस थ्री होना या सी एस टू होना, सी एस थ्री होना, इसे हम लोग क्या कहते हैं? मेथिल कहते हैं, ठीक, इसे कहते हैं मेथिल। तो इधर से गिनो तो एक दो, तो यहाँ पर या तो फिर मेथिल को यहाँ दर्शा दो, या तो फिर एक दो, या तो फिर यहाँ दर्शा दो, दोनों में से कहीं एक जगह हम लोग दर्शा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दर्शाएंगे एच एच एच, देखो चार हो गए, यहाँ पर दर्शाएंगे एच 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 एच। यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर दर्शा देते हैं हम लोग मेथिल, तो सी एस थ्री, और यहाँ पर हम लोग दर्शा देंगे एच, और यहाँ पर दर्शा देंगे, अब सी ओ ओ एच को भी दर्शाएंगे हम लोग, क्या दर्शाएंगे? सी ओ ओ एच, ठीक। तो क्योंकि सी ओ ओ एच दर्शाना ही हमें, तो <clears throat> हमारे पास यहाँ पर अगर हम लोग एच दर्शाते हैं यहाँ पर, तो एक काम करते हैं, इसको एक साथ दर्शा देते हैं इसे, C O O H, अर्थात इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, समझना आप लोग, C H three, C H three, single bond C H two, single bond C H two. फिर यहां पर हम लोग क्या दर्शाएंगे, तो ध्यान रखना कि एक दो तीन चार, हाँ चार बंद तो इसे कंप्लीट है, ठीक है। तो यहां पर दर्शाएंगे सी एच, ऊपर जगह खा मैं नीचे दिखा दे रहे, ठीक है, सी एच थ्री और single bond C O O H, ये भी हम लोग इसको ऐसे भी दर्शा सकते हैं, दो मेथिल पेंटोइक अम्ल। अब देखो गा नंबर में है प्रोपीन, गा नंबर में है प्रोपीन, गा नंबर में क्या है प्रोपीन, प्रोप मेथ एथ प्रोप, तीन कार्बन होना जरूरी है, इनके लिए डबल बॉन्ड। तो देखो इसकी संरचना सूत्र कैसे दिखाओगे आप लोग, तो तीन कार्बन, तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, ठीक, कार्बन तो प्रोपीन, तो आपके चार चार बंद चाहिए, कार्बन को चारों मतलब चारों एक दो तीन चार बंद होने चाहिए, एक दो तीन। अब इसको एक कहीं ना कहीं डबल बॉन्ड भी होना जरूरी है, तो यहां पर मान लो हमने डबल बॉन्ड दर्शा दिया हमने, ठीक है, डबल बॉन्ड दर्शाएंगे तो देखो एक दो तीन चार पांच, तो इसका एक एच हटा दो, एक एच हटा दो, इसका हो गया दो, और एक हो गया तीन, और एक हो गया चार, तो एच एच। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, C H three, C H three, single bond C H double bond C H two, double bond C H two. अब देखो यहाँ हो गया प्रोपिन हो गया। अब देखो इसके जो इसका घा नंबर में है, घा नंबर में है दो मेथिल ब्यूटेनॉल दो, दो मेथिल ब्यूटेनॉल दो, घा नंबर में है दो मेथिल ब्यूटेनॉल दो, मतलब मेथिल भी दो पर है और ऑल भी दो पर है। मेथिल के लिए तो हम लोग क्या लिखते हैं, सी एच थ्री लिखते हैं, और ब्यूटेनॉल यानी ओ एच अगर आ जाए तो इसे कहते हैं ऑल, और ऑल भी कितने पर है, दो पर है, यानी मेथिल भी दो पर है और ऑल भी दो पर है। और ब्यूट के लिए मेथ एथ प्रो ब्यूट, चार कार्बन होना जरूरी है, तो चार कार्बन, एक दो तीन चार, प्रत्येक कार्बन को चार चार बंद चाहिए, ठीक है, तो चार चार बंद दर्शा देते हैं हम, चार चार बंद दर्शा देंगे। तो ब्यूटेनॉल है मतलब सिंगल बॉन्ड ही रहने दो इसको। अब यहाँ पर हमारे पास देखो मेथिल भी दो पर है और ब्यूटेनॉल भी दो पर है, इधर से दिखाओ तब यहाँ पे दिखाएंगे, इधर से दिखाओ तो यहाँ पे दिखाएंगे, तो हम यहीं पे दिखा दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास हाइड्रोजन, एक काम करते हैं म्यूट, और यहाँ पर दर्शा देते हैं ये ऑल, और यहाँ पर दर्शा देते हैं सी एच थ्री, तो ये हो जाएगा एच एच और एच। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, C H three single bond C H two single bond C, ऊपर सी एच थ्री नीचे ओ एच, और ये हो जाएगा सी एच थ्री। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर छह, भौतिक एवं रासायनिक गुणों गुणधर्मों के आधार पर एथेनॉल एवं एथेनॉइक अम्ल में आप कैसे अंतर करेंगे? देखो भौतिक एवं रासायनिक, इससे पहले हम लोग एक काम करते हैं, क्वेश्चन नंबर सात को कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात में है निम्नलिखित अभिक्रियाओं के संतुलित रासायनिक समीकरण, क्योंकि ये आप लोग जल्दी कर लोगे तो इसी को हम लोग क्वेश्चन नंबर सात को पहले करते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर सात में क्या है, तो उत्तर सात, उत्तर सात में है कि नंबर एक प्लास्टर ऑफ पेरिस और प्लस का नंबर में है plaster of Paris plus dot dot reaction, reaction के बाद है आपका जिप्सम, ठीक है, जिप्सम। अब देखो तो जिप्सम जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस से हम लोग क्या बनाएंगे, जिप्सम। सबसे पहली बात तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का आपको फार्मूला आना चाहिए। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या होता है, देखो हाफ एच टू ओ होता है, बस इतना ध्यान रखना। तो C A S O four into half H two O plus इसमें जिप्सम में होता है टू एच टू ओ यहाँ पर, बस तो यहाँ पर तीन बटे दो जल मिला दो, नहीं डेढ़ गुना जल मिला दो, तो ये हो जाएगा आपके पास तीन बटे दो एच टू ओ, मतलब डेढ़ एच टू ओ, आधा आधा और डेढ़, तभी तो बनेगा दो, तभी रिएक्शन बन जाएगा हमारे पास Z N S O four into two H two O, बस ये हो गया। अब देखो यहाँ पर फिर खा नंबर में क्या है, खा नंबर में हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन, खा नंबर में है हाइड्रोजन, चलो आपकी बात डायरेक्ट लिख देते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का क्या होता है एच टू प्लस क्लोरीन का होता है सी एल टू, रिएक्शन आपके पास क्या हो जाएगा H C L, H C L balance के लिए यहाँ पर टू टू है तो टू का गुणा कर लो तो ये हो जाएगा टू एच सी एल। इसके बाद देखो zinc carbonate reaction zinc oxide, zinc carbonate, तो गा नंबर जिंक कार्बोनेट का फार्मूला क्या होता है जेड एन सी ओ थ्री, ठीक है, और क्या बनेगा आपका जिंक ऑक्साइड यानी जेड एन ओ, तो ध्यान रखना कि ये हो जाएगा Z N C O three reaction आपके पास, इसमें गर्म करके बनाते हैं इसको, हाँ गर्म करके तोड़ते हैं इसको, जिंक ऑक्साइड, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि zinc oxide plus plus dot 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 में ध्यान रखना कि जिंक ऑक्साइड जिंक कार्बोनेट को जब गर्म करते हैं तो यहाँ पर सी ओ टू गैस निकलती है, तो यह जाएगा सी ओ टू जो कि गैस है इस प्रकार से निकल जाएगी, ठीक है। तो सी ओ टू क्या बैलेंस है, तो बैलेंस भी है ये। इसके बाद देखो घा नंबर, घा नंबर में है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम का फार्मूला क्या होता है? मैग्नीशियम का फार्मूला जो होता है ये होता है Mg प्लस, प्लस के बाद है खाली स्थान पर मैग्नीशियम क्लोराइड प्लस हाइड्रोजन, तो मैग्नीशियम क्लोराइड तो MgCl2 plus hydrogen H2। इसका मतलब है यहाँ पर हम लोग HCl से ही क्रिया कराएंगे तभी तो बनेगा हमारे पास MgCl2, क्योंकि हम लोग यहाँ पर किससे क्रिया कराएंगे? HCl से क्रिया कराएंगे। तो यहाँ पर फिर हम लोग बैलेंस भी करेंगे, तो Cl दो बार है तो दो से गुणा कर देंगे, तो अब बैलेंस भी कंप्लीट है। अब देखो आप लोग जो है इंगिया नंबर, इंगिया नंबर में क्या है? इंगिया नंबर में है आपके पास कि बेरियम क्लोराइड और सल्फ्यूरिक अम्ल। बेरियम क्लोराइड का फार्मूला होता है BaCl2, BaCl2, BaCl2 plus sulphuric अम्ल का होता है H2SO4। Reaction, reaction के बाद है आपके पास खाली स्थान पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, दो खाली स्थान है फिर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का होता है HCl। तो यहाँ पर देखो H ने इसके साथ क्रिया करके बना दिया है HCl, और Ba जो है इसके साथ क्रिया करके बनाएगा BaSO4, जो कि इसे कहते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। यहाँ पर प्रतिस्थापन अभिक्रिया है और ये द्विविस्थापन अभिक्रिया है, बैलेंस कंप्लीट नहीं है। तो बैलेंस कंप्लीट करने के लिए दो से गुणा करते हैं बैलेंस कंप्लीट, दो Cl दो बार, H दो बार, बाकी SO4 और Ba एक एक बार। अब देखो इसमें फिर आपका है चार नंबर सिल्वर नाइट्रेट, चार नंबर में है silver nitrate plus sodium iodide और खाली स्थान सोडियम नाइट्रेट। देखो सिल्वर नाइट्रेट का फार्मूला क्या होता है? AgNO3। हाँ, <clears throat> सिल्वर नाइट्रेट का फार्मूला होता है AgNO3 प्लस आपके पास क्या है आ, सोडियम आयोडाइड, जिसका फार्मूला होता है NaI। फिर रिएक्शन, रिएक्शन के बाद खाली स्थान प्लस ये आपके पास क्या है sodium nitrate NaNO3, NaNO3 जो कि इसका फार्मूला है। Ag तो N Na ने NO3 से क्रिया किया तो Ag ने I से क्रिया करके बना देगा AgI, तो हमारे पास ये हो जाएगा AgI। इसे भी हम लोग कहते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया, इसे भी हम लोग क्या कहते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब देखो आप लोग क्वेश्चन नंबर सात छः, भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर एथेनोइक अम्ल और भौतिक गुण और रासायनिक गुण दोनों ही आपको बताना है। एथेनोइक एवं रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर एथेनॉल और एथेनोइक अम्ल में आप कैसे अंतर करेंगे? हमने सोचा बाई चांस अगर इसमें अगर आपका एथेनोइक वगैरह फार्मूला आ जाए तो आपको बता देंगे, तो इसमें तो आया नहीं। तो एक काम करते फिर हम लोग इसको रेस करो फिर इसी को बताते हैं।
छह में छह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह क्या है कि भौतिक एवं रासायनिक गुणों के आधार पर एथेनॉल एवं एथेनॉइक अम्ल में आप कैसे अंतर करेंगे। देखो एथेनॉल बोर्ड एग्जाम देखो चार नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, तो चार तो आपको अंतर लिखना ही है। सबसे पहले देखो आप लोग हेडिंग क्या डालोगे, हेडिंग डालोगे आप लोग जो है भौतिक एवं रासायनिक गुणों के आधार पर एथेनॉल एवं एथेनॉइक अम्ल में अंतर। भौतिक गुण, सबसे पहले एथेनॉल और एथेनॉइक अम्ल देखो इसकी विशिष्ट अभिलाक्षणिक गंध आती है, यानी एथेनॉल, एथेनॉल का मतलब होता है आपके पास एथिल एल्कोहल, यानी जो कि हम लोग शराब में हम लोग मिलाते हैं, शराब ही मान लो इसको, ठीक है, शराब। तो इसमें एक विशिष्ट अभिलाक्षणिक गंध आती है इससे, जबकि एथेनॉइक अम्ल अर्थात सिरका जो कि हम लोग अचार मुरब्बे में डालते हैं हम लोग, हाँ <coughs> तो इसकी सिरके जैसी गंध आती है, इसमें एथेनॉइक अम्ल में सिरके जैसी गंध आती है। तो ये हुआ भौतिक गुण। भौतिक गुण का मतलब क्या है, उसको टच कर सकते हैं हम लोग, स्पर्श कर सकते हैं, देख सकते हैं कैसा आकार है, कैसा कलर है, आ, कैसी इसकी खुशबू है, स्मेल वगैरह क्या है, ये सब हमारे पास, इसको हम लोग कहते हैं भौतिक गुण। इसका क्वथनांक तीन सौ इक्यावन केल्विन होता है, क्वथनांक। और इसका क्वथनांक क्या होता है, इसका क्वथनांक तीन सौ इक्यानवे केल्विन होता है, मतलब इसका उच्च है, ठीक है। और इसका गलनांक एक सौ छप्पन केल्विन होता है, इसका गलनांक दो सौ नब्बे केल्विन होता है। तो ये तो हो गया भौतिक गुण। तीन भौतिक गुण लिख दिए हमने, आप लोग बोर्ड एग्जाम में दो ही लिखोगे, ठीक है, एक दो इसके, दो इसके, तो चार हो जाएंगे, चार नंबर हो गए, ठीक। अब इसमें तो भौतिक रासायनिक गुण में क्या है, एथेनॉल और एथेनॉल अम्ल में, तो एथेनॉल ये इसका जो रासायनिक गुण में ये क्या है, यह उदासीन पदार्थ है, उदासीन ना तो यह अम्ल है और ना ही क्षार है। जबकि एथेनॉइक अम्ल, अम्ल का स्वाद क्या होता है, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है, तो हम लोग कहेंगे अर्थात यह एक अम्लीय पदार्थ है, यह एक क्या है, अम्लीय पदार्थ है। यह N A two C O three से बिल्कुल भी अभिक्रिया करता ही नहीं है ये एथेनॉल, लेकिन एथेनॉइक अम्ल जो है N A two C O three, N A two C O three से अभिक्रिया करके सोडियम लवण एवं सी ओ टू गैस बनाता है, ठीक। अब आता है उत्तर सातवें का अथवा। उत्तर सातवें का अथवा में क्या है कि वियोजन अभिक्रिया, संक्षारण, ऐसा लेपन पर टिप्पणी लिखी है आप लोग। देखो टिप्पणी जब हम लिखते हैं तो वियोजन अभिक्रिया क्या है, वियोजन अभिक्रिया जब देखो वियोजन का मतलब क्या होता है, टूटना। वियोजन का मतलब क्या होता है, टूटना। जब एक, एक यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों में टूट जाए, यौगिकों में टूट जाए, उस अभिक्रिया को वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। फिर से एक बार, ये वियोजन अभिक्रिया दो प्रकार से देखते हैं, एक ऊष्मीय और एक विद्युत, ठीक है, एक गर्म करके एक विद्युत द्वारा। तो फिर से एक बार समझो, वियोजन का मतलब क्या होता है, टूटना। जब एक यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों में अगर टूट जाए, यौगिकों में टूट जाए, तो उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। वियोजन अभिक्रिया वह रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें कोई यौगिक अपने अवयवी तत्वों में विभाजित हो जाए, वियोजित हो जाए, मतलब टूट जाए। जैसे NaCl देखो NaCl यहाँ से टूट कर Na और Cl बना, देखो HgO, Hg टूट कर Hg और O बना, तो इसे कहते हैं वियोजन अभिक्रिया। अगर ये दोनों जुड़कर ये बन जाए तो कहेंगे संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक तत्व जुड़कर एक यौगिक का निर्माण करते हैं और वियोजन अभिक्रिया में एक यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक तत्वों में टूट जाते हैं, उसे हम लोग वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। संक्षारण किसे कहते हैं? जब संक्षारण का मतलब होता है धातुओं का नष्ट होना, धीरे धीरे क्षरण होना, धीरे धीरे नष्ट होना। जब कोई धातु वायु के संपर्क में आने पर, अम्ल के संपर्क में आने पर, आर्द्रता के संपर्क में आने पर, नमी के संपर्क में आने पर, ठीक, तो जब कोई धातु वायु या नमी के संपर्क में आती है तो धीरे धीरे नष्ट होने लगती है। इस अभिक्रिया को संक्षारण अभिक्रिया कहते हैं। फिर से एक बार, जब कोई धातु वायु या नमी के संपर्क में आती है तो धीरे धीरे नष्ट होने लगती है, इस अभिक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे लोहे पर जंग लगना, चांदी पर आपके दो चांदी पर काली परत चढ़ना, तांबे पर हरी परत चढ़ना, ये सब संक्षारण के उदाहरण हैं। ठीक, जैसे जब कोई धातु अपने आसपास के अम्ल, आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तो यह संक्षारण होती है, तो इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। समझना बहुत जरूरी है। समझकर आप लोग बोर्ड एग्जाम बना बना के लिखोगे। साइंस कभी ये नहीं कहती है कि यही आंसर है, साइंस कहती है बना बना के लिखो। आप लोग इतना सीखो कि बनाना सीख जाओ, फिर अगर कोई पूछे कि इसका आंसर क्या है तो उससे जवाब दे सकते हो कि हम लोग को आंसर को बनाते हैं, आंसर को रटते नहीं है। रटना जरूरी नहीं है, आंसर को बनाना सीखना बहुत जरूरी है। ठीक है, जैसे आप लोग वियोजन टूटना ऐसे याद रखो, संक्षारण नष्ट होना, तो संक्षारण किसे कहते हैं तो आपको क्लियर हो गया ना, धातु को धीरे धीरे नष्ट होना संक्षारण, लेकिन किसके संपर्क में? वायु नमी के संपर्क में आने पर। इसके बाद यशद लेपन किसे कहते हैं? जैसे लोहे की वस्तु होती है, लोहे की वस्तु पर जिंक, जिंक यानी जस्ता की पतली परत चढ़ाकर उसको हम लोग संक्षारण से बचाते हैं। जैसे आपके पास लोहे की बाल्टी, लोहे की कढ़ाई, मतलब लोहे की बाल्टी, ड्रम, टब, लोहे की जो बनी वस्तु है, इसमें क्या करते हैं, जिंक की पतली परत चढ़ा देते हैं जिससे कि ये संक्षारित ना हो। जैसे आपका एनोडीकरण होता है, एनोडीकरण में हम लोग क्या करते हैं, एल्युमिनियम पर ऑक्सीजन की मोटी परत चढ़ाते हैं। उसी प्रकार हम लोग लोहे की बनी वस्तु पर जिंक या जस्ते की मोटी परत चढ़ा देते हैं, हम लोग जिंक जस्ते की मोटी परत चढ़ा देते हैं जिससे कि वो संक्षारित ना हो, इसे यशद लेपन कहते हैं। तो लोहे पर जिंक की पतली परत चढ़ाना यशद लेपन कहते हैं। इस विधि से लोहे की बाल्टियों आदि की सुरक्षा रक्षा की जाती है। ठीक है, एक चीज और ध्यान रखना कि यशद लेपन को ही गैल्वेनीकरण कहते हैं। ठीक है, ये नाम याद रखना बहुत जरूरी है। चलो शॉर्ट कर लो, आपके लिए मैं लिख दिया है, शॉर्ट कर लो।
अब देखो क्वेश्चन नंबर अब लोग आठ को देखो, आठ में क्या है <clears throat> कि अब हम लोग उपखंड का यानी बायोलॉजी पे आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर आठ देखो, मेंडल के नियम क्या है, इनको उचित चित्रों द्वारा समझाइए। देखो मेंडल ने, मेंडल का नियम क्या है, मेंडल ने क्या किया था, मेंडल ने मटर के पौधों पर प्रयोग किया था। मेंडल, मेंडल ने मटर के पौधों पर प्रयोग किया था। कौन से मटर पर प्रयोग किया था? उद्यान मटर पर प्रयोग किया था। उद्यान मटर पर प्रयोग क्यों किया था? क्योंकि उद्यान मटर जो है वो एक वर्षीय है, अच्छे से एक वर्ष में एक साल में हम लोग प्रैक्टिकल कर लेंगे, सब कुछ जान लेंगे, इसीलिए मेंडल ने उद्यान मटर पर प्रयोग किया था, ठीक है। इसके अलावा मेंडल का इन, इनका कहना है कि मेंडल का नियम क्या है, तो फिर मेंडल ने पहले प्रयोग पे फूलों के बारे में बताया। फिर देखो आपको क्लासों में लंबेपन बौनेपन का भी बताया जाता है, वो भी सही है, हम आपको लंबेपन बौनेपन के लेकिन फूल को लेकर बता रहे हैं, ठीक है। तो पहले उन्होंने फूलों के बारे में परीक्षण की। तो देखो पहले मेंडल का नियम क्या है, इस नियम के अनुसार जब दो जोड़ी विपरीत ऐसी लक्षणों, दो जोड़ी विपरीत ऐसी लक्षणों का मतलब होता है दो अलग अलग जोड़ी, दो जोड़ी, दो जोड़ी लिए लेकिन अलग अलग लिए, अलग अलग, ठीक है, अलग अलग लक्षण वाले पौधों के बीच संकरण कराया, अलग अलग लक्षण वाले पौधों के बीच संकरण कराया, आई बता रहे आपको जाता है, तो इस लक्षणों का पृथक्करण स्वतंत्र रूप से हो जाता है। तो इन लक्षणों का जो पृथक्करण है वो स्वतंत्र रूप से हो जाता है। जैसे मान लो मेंडल ने क्या किया था, मेंडल सबसे पहले लाल पुष्प को लिए, लाल पुष्प यानी शुद्ध लाल पुष्प, कैपिटल आर, कैपिटल आर का मतलब है शुद्ध लाल पुष्प, ठीक है। और व्हाइट फ्लावर मतलब हो गया है सफेद पुष्प, तो शुद्ध सफेद पुष्प, तो शुद्ध लाल पुष्प और शुद्ध सफेद पुष्प के बारे में जब संकरण कराया उन्होंने, इनके बीच संकरण कराया, क्रॉस का मतलब क्या होता है संकरण, तो शुद्ध लाल और शुद्ध सफेद पुष्प के बीच जब संकरण कराया तो इनको हाइब्रिड, देखो कैपिटल आर स्मॉल आर है तो हाइब्रिड लाल पुष्प मिले इन्हें, हाइब्रिड लाल पुष्प। फिर से एक बार, जब इन्होंने, ठीक है, जब इन्होंने कैपिटल आर और स्मॉल आर के बीच जब संकरण कराया तो उन्हें शुद्ध लाल पुष्प ना मिलकर वहां पर हाइब्रिड लाल पुष्प मिले। अच्छा, कुछ कुछ बताते हैं कि आर का मतलब है गोल बीज और स्मॉल आर का मतलब होता है झुर्रीदार बीज, ये भी बात सही है क्योंकि इसे हम लोग कहते हैं रोल, इसे कहते हैं रिंकल, तो वो भी बात सही है। हम पुष्प के बारे में बता रहे हैं, हम ना तो पौधों को लेकर बता रहे हैं ना ही बीजों को लेकर बता रहे हैं, हम पुष्प को लेकर बता रहे हैं, ठीक है। अगर ये गोल बीज और झुर्रीदार बीज की बीच संकरण कराया तो भी बात सही है। अगर लंबे पौधे बौने पौधे के लिए तो कैपिटल टी स्मॉल टी लेते हैं तो वो भी सही है। हम यहाँ पर पुष्प के बारे में बता रहे हैं। तो देखो दो अलग अलग दो जोड़ी, तो देखो दो जोड़ी है विपरीत राशि लक्षण हो, देखो अलग अलग लक्षण है, इसका लक्षण है लाल पुष्प, इसका लक्षण है सफेद पुष्प, अलग लक्षणों के बीच पौधों के बीच संकरण कराया था, तो इस लक्षणों का पृथक्करण स्वतंत्र रूप से होता है। पृथक्करण देखो अलग अलग हो गए, शुद्ध लाल, शुद्ध सफेद, हाइब्रिड लाल, हाइब्रिड लाल। इसके बीच फिर पुनः इन दोनों का संकरण कराया, इन दोनों का संकरण कराया, देखो आर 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 है संकरण कराया, तो इन दोनों का संकरण कराया तो हमें शुद्ध लाल पुष्प प्राप्त हुए। फिर इन दोनों का संकरण कराए तो हाइब्रिड लाल पुष्प प्राप्त हुए। फिर इन दोनों का संकरण कराया तो हाइब्रिड लाल पुष्प प्राप्त हुए। इन दोनों का संकरण कराया तो शुद्ध सफेद पुष्प प्राप्त हुए। देखो शुद्ध लाल पुष्प एक और हाइब्रिड दो और शुद्ध सफेद एक, तो इनका रेशियो एक अनुपात दो अनुपात एक ये रहा। क्लियर मेंडल का नियम, ठीक है। इन्होंने द्विसंकर क्रॉस के बारे में नहीं बताया, इसलिए हमने वो बड़ा वाला चित्र नहीं बताया आपको, ठीक है। वो द्विसंकर क्रॉस अगर पूछ दे तो हम उसको भी बताएंगे। हाँ, अब देखो इसके बाद इनका कहना है क्या है, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में है पुष्प में निषेचन क्रिया को प्रदर्शित करने हेतु स्त्री केसर की लंबकाट का नामांकित चित्र बनाइए और एवं वर्णन कीजिए। तो स्त्री केसर की लंबकाट हम लोग चाहते तो लंबकाट का चित्र आप लोग इस प्रकार से बना सकते हो। और जो पंखुड़िया होती है ना, पंखुड़िया दिखाया जाता है इसे पंखुड़िया, ठीक है। अगर पंखुड़िया बनाओगे ना आप लोग तो वो भी सही है, वो भी सही है, और पंखुड़िया नहीं बनाओगे तब भी सही है। दोनों ही चित्र है, दोनों ही स्त्री केसर के लंबकाट के चित्र है, ठीक है। बशर्ते अगर पूरा पुष्प ले लोगे तो पूरे पुष्प में क्या होता है कि पूरे पुष्प में नर भाग और मादा भाग दोनों होते हैं, ठीक है। इसमें हम लोगों ने पुष्प की स्त्री केसर भाग के बारे में बताएंगे। सबसे पहली बात तो ध्यान रखना, जैसे यहां पर पूरे पुष्प के स्ट्रक्चर में जो आप लोग यहां से ध्यान रखना कि यहां पर, यहां पर होते हैं दलपुंज, यहां पर जो कि हमने नहीं दर्शाया, यहां पर, यहां पर दलपुंज होते हैं जिसके कारण ये जो पुष्प है उस पर टिकी हुई होती है, टिके होते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहां पर ध्यान रखना कि ये है मादा युग्मक, इसके अंदर मादा युग्मक है। कैसे अभी हम बता रहे हैं। ये हमारा अंडाशय है, जो फूला हुआ भाग ना है, ये फूला हुआ भाग अंडाशय है। ये क्या है, पराग नली है, ये जो नली है पराग नली है। और इसके अंदर क्या है, नर युग्मक। और ये क्या है हमारे पास, ये वर्तिकाग्र है, ये वर्तिकाग्र है, वर्तिकाग्र यही स्त्री भाग है, यही स्त्री केसर है। और परागकण, परागकण ये परागकण है। अब ध्यान रखना, एक पुष्प में परागकोश और वर्तिकाग्र दोनों होते हैं। एक पुष्प में परागकोश और वर्तिकाग्र दोनों होते हैं। परागकोश में क्या होता है, परागकोश में होता है पराग, ये पराग कण, और पराग कण में फिर से एक बार, एक पुष्प में परागकोश होते हैं, ये परागकोश है, ये जो है पराग नली है, पराग नली के अन, पराग नली पर क्या है, परागकोश, परागकोश के अंदर क्या है, परागकण। फिर से एक बार रिपीट करा देते हैं आपको। ये हमारे पास ये क्या है, पराग नली है, ये पराग नली है, और पराग नली में क्या होता है, परागकोश, परागकोश के अंदर क्या होते हैं, परागकण। ये परागकोश के अंदर क्या होते हैं, परागकण, इसके अंदर परागकण, ठीक, इसके अंदर परागकण।
यही परागकण क्या होता है कि जब वर्तिकाग्र तक पहुंचते हैं, ये पूरा वर्तिकाग्र है, ये ये पूरा जो है ये वर्तिकाग्र है। जब वर्तिकाग्र तक पहुंचता है तो उस समय होता है निषेचन, क्योंकि नर और मादा आपस में मिल गए। वर्तिकाग्र जो है ये पुष्प का स्त्री भाग है और जो ये परागकण है ये पुरुष पुष्प का पुरुष भाग है, नर भाग है, और ये मादा भाग है। जब नर नर मादा आपस में संलयन करते हैं तो उसके दौरान होता है निषेचन। यही निषेचन की क्रिया है, यही क्या है, निषेचन की क्रिया। अब इसी कारण जब परागकण परागकण वर्तिकाग्र से अंदर होकर ये फिर जाते हैं, फिर कहाँ पहुंचते हैं ये, ये अंडाशय में पहुंच जाते हैं। अंडाशय में पहुंचने के बाद वहां पर बीजांड का निर्माण होता है, वहां से पुष्पासन चालू होता है, ठीक है। पुष्पासन, पुष्पासन सॉरी पुष्पासन किसे कहते हैं? पुष्प जिस पट्टी की होती है, देखो नीचे एक, जैसे आप लोग पुष्प बनाते हो, नीचे ऐसे कुछ बनाते हो ना, उसे कहते हैं पुष्पासन। जिसके ऊपर पुष्प बैठी हुए हो उसे पुष्पासन कहते हैं, पुष्प के लिए आसन, ठीक। नर तथा मादा केंद्रकों का संलयन निषेचन कहलाता है, यानी नर और मादा का आपस में संलयन होना उसे कहते हैं निषेचन, ठीक है, निषेचन कहलाता है। वर्तिकाग्र से परागकण के समय एक तरल पदार्थ स्रावित होता है। वर्तिकाग्र तो परागकण के समय देखो एक तरल पदार्थ स्रावित होता है, ठीक है। वर्तिकाग्र से एक तरल पदार्थ स्रावित होता है। इन तरल पदार्थों को अवशोषण करके परागकण फूल जाते हैं, परागकण फूल जाते हैं। इस प्रकार निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है, ठीक है, निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है। तो इस प्रकार से हम लोग पुष्प की स्त्री केसर की लंबकाट के चित्र के बारे में देख सकते हैं। अब आगे क्वेश्चन क्या है, आगे क्वेश्चन है कि परिवार नियोजन किसे कहते हैं, इसे नियोजित करने की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। देखो परिवार नियोजन किसे कहते हैं, सीमित परिवार सुखी परिवार, मतलब एक परिवार में हमारे भारत में क्या नियम है कि हम दो हमारे दो, यानी परिवार को सीमित रखना सीमित परिवार कहते हैं, ठीक है, सीमित रखना सीमित कहलाते हैं। फिर से एक बार समझो आप लोग, यानी अगर हम लोग परिवार को सीमित रखते हैं, छोटा रखते हैं, तो उसे सीमित परिवार कहते हैं, ठीक। परिवार को छोटा रखना उसे सीमित परिवार कहते हैं, छोटा परिवार सुखी परिवार। क्योंकि हमारे भारत में पता तो है कि दो बच्चे ही, मतलब क्या है नियम क्या है, हम दो हमारे दो। इसके अतिरिक्त इनका कहना यह है कि परिवार नियोजन किसे कहते हैं, इसे नियोजित करने की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। विभिन्न विधियां क्या है, तो विभिन्न विधियां क्या है, नंबर एक तो आपको सीमित परिवार रखना, परिवार को सीमित रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जनसंख्या जनसंख्या पर नियंत्रण पाने के लिए सीमित परिवार बहुत जरूरी है। हम दो हमारे दो का नियम लगाना बहुत जरूरी है। इसके बाद जो यौन संचरित रोग है, यौन संचरित रोगों की रोकथाम व नियंत्रण, जो योग संचरित रोग है उस पर रोकथाम भी पाना चाहिए, उस पर नियंत्रण पर पाना भी चाहिए। अर्थात हम ये भी कहेंगे, जैसे मान लो कि कम उम्र में लड़के हो लड़की हो उनकी शादी नहीं करवाना चाहिए, 18 साल के ऊपर के लड़के लड़कियों की शादी ही करवानी चाहिए। क्योंकि कम उम्र के बच्चों की शादी हो जाने से क्या होता है कि अधिकतर जो भी बच्चे कहेंगे उसको कि बच्चे जो है वो जान नहीं पाते हैं कि परिवार नियोजन का नियम क्या है, उसका सिस्टम क्या है, उसकी विधि क्या है, और फिर वो लोग लगभग अधिक से अधिक संतान की उत्पत्ति करते हैं, जिससे कि सीमित परिवार नहीं कहते इससे, ठीक है। तो हम ये भी कहेंगे परिवार नियोजन करने के लिए जो पुत्र हो या पुत्री हो उनकी कम आयु में विवाह नहीं करनी चाहिए। इसके बाद शिक्षित होना बहुत जरूरी है, शिक्षित होने के साथ साथ परिवार नियोजन के ज्ञान होना बहुत जरूरी है। तो शिक्षित होना भी जरूरी है, परिवार नियोजन की ज्ञान होना बहुत जरूरी है। इसके बाद ये भी कहेंगे जो सो कन्या भ्रूण हत्याओं पर भी प्रभावी रोक लगाना चाहिए। कन्या भ्रूण हत्याओं पर जैसे बहुत से लोग क्या करते हैं कि गर्भ गर्भवती मतलब गर्भ में संतान के आने आने पर अपनी जांच वगैरह करवाते हैं कि जो गर्भ में हमारा लड़का है कि लड़की है। अगर लड़की हो तो कुछ लोग लड़की को नष्ट कर देते हैं, जो कि गलत बात है, ऐसा भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब तो इनके नियम है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वृक्काणु नेफ्रॉन की संरचना तथा इसकी कार्यविधि का वर्णन कीजिए। वृक्काणु नेफ्रॉन, तो वृक्काणु और नेफ्रॉन, तो वृक्काणु का मतलब क्या है, आपके पास किडनी में जो अणु है ना, किडनी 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 जो किडनी को वृक्क कहते हैं, और उसी को अंग्रेजी में वृक्काणु को अंग्रेजी में नेफ्रॉन कहते हैं। कि रचना तथा उसकी कार्यविधि का वर्णन कीजिए। तो <clears throat> वृक्काणु का काम क्या होता है, वृक्क का अणु मतलब हमारे देखो शरीर में वृक्क जो है वो दो भाग में है, दो भाग बता रहे हैं, दो है, ठीक है। जो किडनी है हमारे शरीर में दो है, दो होते हैं। इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है जैसे जल का, रक्त का जल का छनन करना, छानना। छानने का मतलब ये नहीं कि शुद्ध करना, यहाँ पर शुद्ध नहीं होता रक्त, रक्त शुद्ध यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। वो तो मानव हृदय में हम पढ़ा चुके हैं आपको कहाँ पर शुद्ध होता है, कहाँ पहुंचता है। तो यहाँ पर होता है केवल रक्त को, जल को छानना। छानने के बाद जो अपशिष्ट अवद्रव मतलब अपशिष्ट द्रव है, अपशिष्ट जल है, उसको मूत्र बनाना, मूत्र बना के फिर शरीर से निकाल देना, यही वृक्काणु का काम होता है। फिर से एक बार जो रक्त है, जल है, रक्त ही जल, रक्त को मान लो, ठीक है, जो रक्त है उसको छानना, उसको छानने के बाद उसमें से जो अपच द्रव है उस द्रव को शरीर, उस द्रव को मूत्र बनाना, अब मूत्र बनाने के बाद मूत्र से क्रिया द्वारा शरीर से बाहर निकालना। आपको पता है कि हमने ये भी आपको पहले पढ़ा दिया है, क्योंकि तो अनसॉल्व है, आपको सॉल्व करा रहे हैं कि जब हमने एक्सप्लेन कराया था तब हमने आपको बताया भी था कि मूत्र में हमारे पास, मूत्र में सबसे पहले क्या, मूत्र में अमोनिया का भी निर्माण होता है जो कि हमारे शरीर में हानिकारक भी है। और अमोनिया बहुत जल्दी, अमोनिया फिर धीरे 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 किसमें कन्वर्ट होता है, यूरिया में कन्वर्ट होता है, ठीक है।
यूरिया में। फिर यूरिया, अगर यूरिया जैसे यूरिया में कन्वर्ट हो जाए तो हमारे यूरी, यूरिन में फिर हम लोग प्रेशर डाल, प्रेशर आते हैं कि फिर मूत्र के द्वारा शरीर को बाहर निकालो, मूत्र को शरीर से बाहर निकालो। अगर मूत्र को शरीर से बाहर ना निकाले तो पुनः वो फिर अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है, अमोनिया में, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत हानिकारक है। इसीलिए टॉयलेट लगते ही तुरंत टॉयलेट कर लेना चाहिए। इसलिए कभी कभी देखते हो कि जब हम लोग किसी रेलवे स्टेशन पर जाते हैं और उसके टॉयलेट रूम में जाते हैं तो टॉयलेट करने वगैरह, तो देखना कितनी बदबू आती है वहाँ पर, ठीक है। अब कुछ अगर व्यक्ति अधिक सूंघ लेना उसे तो बेहोश हो भी जाते हैं व्यक्ति, इससे बेहोश हो जाता है, क्योंकि वहां पर यूरिया की मात्रा, अमोनिया की मात्रा, यूरिया की मात्रा अधिक है, सॉरी अमोनिया की मात्रा अधिक है वहां पर। क्यों? यूरिया की मात्रा भी है, यूरिया तुरंत कन्वर्ट हो जाता है किसमें? अमोनिया में। इसीलिए मूत्र का, मूत्र कर लेना मतलब टॉयलेट कर लेना बहुत जरूरी होता है टॉयलेट आने से ही। तो यहाँ पर वृक्काणु के स्ट्रक्चर तो आप लोग देख रहे हो, वृक्काणु के स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर क्या है, ये संग्राहक नलिका है, ये संग्राहक नलिका है, ये अपवाही धमनिका है। कौन सा भाग? ये भाग, ये ये पूरा ये संग्राहक नलिका है। और ये क्या है? अपवाही धमनिका है। और ये क्या है? अभिवाही धमनिका है, ये अभिवाही धमनिका। और ये क्या है आपका? बोमेन संपुट, ठीक है। इससे कार्य क्या है? देखो कार्य के बारे में लिखा दे। वृक्काणु एक वृक्क की कार्यात्मक इकाई है। वृक्काणु क्या है? वृक्क की किडनी की एक सूक्ष्म इकाई है, एक इकाई है, ठीक है। वृक्काणु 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 मिलकर एक वृक्क का निर्माण होता है। <coughs> प्रत्येक वृक्काणु रुधिर को छानता है। वृक्काणु क्या करता है? रुधिर को छानता है तथा मूत्र का निर्माण करता है। इससे कार्य क्या है? रुधिर को छानकर मूत्र का निर्माण करना। फिर उन वर्ज्य पदार्थों का छनन जो कोशिकाओं द्वारा होता है और जो शेष रह जाते हैं उसे शरीर से बाहर निकाल देता है। वर्ज्य पदार्थ किसे कहते हैं? यूरिया, अमोनिया, ये सब क्या है? वर्ज्य पदार्थ। ये सब क्या है? वर्ज्य पदार्थ। रक्तदाब को नियंत्रित भी करता है, तो इसी के द्वारा, वृक्काणु के द्वारा रक्तदाब का नियंत्रण होता है। फिर हानि, रक्तदाब को नियंत्रित करता है और हानिकारक अपशिष्ट पदार्थ को, जो हानिकारक अपशिष्ट पदार्थ है जैसे अमोनिया, यूरिया, इसको शरीर से बाहर निकाल देना, ये सब काम होता है किसके? वृक्काणु के काम होता है। ये सब काम क्या होता है? वृक्काणु के काम होता है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो कोई भी डाउट रह जाए तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर देना, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हम देखो अनसॉल्व की तैयारी करवा रहे हैं आप लोगों को। जब हमने सिलेबस पढ़ाया था तो एक एक पॉइंट, एक एक सब कुछ क्लियर करवाया था, सब कुछ डाउट क्लियर करवाया था। तो अनसॉल्व में हम उतना ही जरूरी होता है जितना कि हम लोग मान लो कि ये तो तैयारी कर रहे हैं। अब फिर भी कुछ कुछ स्टूडेंट्स हमारे ऐसे होते हैं, हो सकता है कि जिन्होंने साइंस के बारे में अध्ययन ही नहीं किया पूरे साल भर, तो अगर उन लोगों को दिक्कतें आती है तो तुरंत कमेंट सेक्शन में आइए, कमेंट कीजिए, हम एक एक पॉइंट फिर से एक्सप्लेन करेंगे अगर आगे और सेट में पूछे जाए तो, ठीक है। अब देखो <coughs> मानव के पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, पोषण प्रक्रिया को समझाइए। तो मानव पाचन तंत्र बहुत अच्छे से समझा दिया तुमने। मानव पाचन तंत्र कहाँ से स्टार्ट शुरू होता है? आपके मुख या मुख गुहा से। मुख या मुख गुहा से मानव पाचन तंत्र चालू होता है, ठीक है। इसके बाद <clears throat> और समझना, फिर मुख में क्या होते हैं? जीभ। जीभ का काम क्या होता है? भोजन को उलटना पलटना, स्वाद चखना। जीभ के बाद क्या है? दांत। दांतों के प्रकार क्या है? चार। कृंतक, सबसे पहले कृंतक भोजन को कुतरना, छेद करना, ठीक है। इसके बाद रदनक, भोजन को चीरना फाड़ना। इसके बाद आपका आता है अग्रचर्वणक, भोजन को मान लो कि आधा पूरे पूरी तरह से ना चबाना, उसको मतलब ऐसे पीसना कूटना। और इसके बाद आपके पास आता है चवर्णक, जो भोजन को पीस कर ले जैसे बना देना। इसके बाद आपके मुंह में, हमारे मुंह में, सभी के मुंह में होता है एक amylase enzyme, ptyalin enzyme. Ptyalin enzyme का काम क्या होता है, भोजन को ले जैसे बनाना, उसके ऊपर चिपक जाना, जिससे कि भोजन को निगलने में सहायता हो और पाचन क्रिया में सहायता हो। उस एंजाइम जो है उसके चिपक जाने के कारण हम लोग भोजन को अच्छे से निगल जाते हैं। फिर भोजन कहाँ जाता है, आहार नाल से। आहार नाल से कहाँ पहुँचता है, आमाशय। आमाशय में आपके पास आमाशय, आमाशय से आमाशय के बाद पहुंचता है आपका यकृत। यकृत के बाद यानी यकृत के बाद वहां पर होता है आपके पास है पित्ताशय, पित्ताशय में होता है पित्तरस का स्रावण होता है। इसके बाद वहां पर आपका भोजन कुछ समय ठहर कर फिर भोजन पहुंच जाता है कहाँ पर, आपके पास ऐसे हर भाग मतलब छोटी आंत में, छोटी आंत में भोजन रुकने के बाद कहाँ पहुंचता है, बड़ी आंत में। बड़ी आंत के बाद रुकने के बाद तुरंत भोजन कहाँ पहुंचता है, गुदा में। गुदा से गुदा द्वार, फिर मल, फिर मल से मल मार्ग से हमारे भोजन को शरीर से बाहर निकाल देते हैं। ये पाचन क्रिया तो हम लोग पूरा का पूरा पढ़ चुके थे, ठीक है। तो इसका चित्र वगैरह पोषण की क्रिया को समझाइए, तो यही, ठीक है। तो बाकी आप लोग स्क्रीन पर देख चुके हो इसका चित्र और पोषण की क्रिया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने आज जो है आ, सेट दूसरे ई के को भी खत्म कर चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग सेट थ्री में थ्री पढ़ेंगे। थ्री में एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या इससे संबंधित कोई क्वेश्चन है। आ, इससे संबंधित पोषण किसे कहते हैं, पोषण है, ठीक है। अनुदैर्ध्य काट का स्वच्छ नमक चित्र बनाइए। पुष्प की, देखो अब यहाँ पर केवल पुष्प की स्त्री केसर की लंब काट, और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ में पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का। तो अनुदैर्ध्य काट के बारे में, अनुदैर्ध्य काट का मतलब होता है टोटल डिस्कस। तो हम लोग जो आपके सेट थ्री है उसमें टोटल डिस्कस करेंगे फुल पुष्प की अनुदैर्ध्य काट। देखो इसमें क्वेश्चन नंबर नौ में पूछ दिया गया है पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का नामक चित्र है, तो टोटल डिस्कस करेंगे वहां पर, ठीक है। इसके बाद रुधिर परिवहन की परिभाषा, खुला बंद, दोहरा बंद, रुधिर परिवहन जरूर थर्ड को पढ़िए, क्योंकि रुधिर परिवहन पढ़ना है, अगर इसके बारे में पूरा जानना है तो रुधिर परिवहन के बारे में भी आपको पढ़ाएंगे उसमें, ठीक है। अच्छे अच्छे क्वेश्चन उसमें भी दिए गए हैं। और इसके बाद ठीक है, तो अब मिलते हैं दोस्तों हम लोग सेट थ्री में, ठीक है। सेट थ्री में तो आज की वीडियो दोस्तों इतना ही। आप लोगों को कोई भी डाउट रह जाए, कोई भी दिक्कत आए, ठीक है, आप लोग इंग्लिश मीडियम से हो, हिंदी मीडियम से हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बहुत जल्दी प्रोवाइड कर रहे हैं हम, ठीक है। तो आप लोगों को कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में आइए, कमेंट कीजिए। हाँ, कमेंट पढ़ने के बाद आप लोग तुरंत फटाफट सोचते हो कि कल ही वीडियो कल ही वीडियो प्रोवाइड हो जाए, परसों ही वीडियो प्रोवाइड हो जाए, तो ऐसा इसलिए नहीं हो पाता है कि आपको पता है कि आप लोगों का हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट दोनों के ही अनसॉल्व की तैयारी करवाई जा रहे हैं। तो हाई स्कूल साइंस यानी आपका high school science and math और इंटर में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सभी की तैयारी हो रही करवाई जा रही है ना, तो इसलिए थोड़ा बहुत डिले हो ही जाता है, दो दिन तीन दिन डिले हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ता है, जिसके लिए हमें खेद है, ठीक। तो अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जो भी आप लोगों को डाउट हो कमेंट सेक्शन में आइए, कमेंट कीजिए, ठीक है। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों में, और जिससे कि आप लोगों दोस्तों को भी आपकी तरह हेल्प हो, ठीक। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में दोस्तों जय हिंद, जय भारत। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हर एक सेट में जरूर मिलते रहिए, जिससे अच्छी से अच्छी तैयारी हो। Take a screenshot.